मतभेद, लोहिया कहते थे कि मतभेद होना चाहिए लेकिन मन भेद नहीं होना चाहिए।
हम्म।
मन भेद हमारे जो विपक्षी हैं, हम लोग कहते थे कि विरोधी को तुम विपक्षी समझो लेकिन उसको अपना दुश्मन मत समझो। धार्मिक आदमी बोलता है, आध्यात्मिक आध्यात्मिक आदमी बिन बोले करता है, दोनों में फर्क यही है, लेकिन <laughs> करता है दोनों वही। हाँ, धार्मिक आदमी धार्मिक आदमी बोलता है, असांप्रदायिक आदमी चिल्लाता है, आध्यात्मिक आदमी मौन भाव से चलता है।
हाँ।
जनता की भावनाओं के अनुकूल चले हुए है नेता, आज जो जन भावनाओं को अपने सिद्धांत के अनुकूल मोड़ के ले चले हुए है जननायक। कि जब तुम्हारा उम्र 45 पार करे तो तुम अपना संबंध वहां नीचे 20 साल के नौजवान से जोड़ के रखो, तुम्हें साठ साल वाले से अपना रिश्ता तोड़ लो,
हम्म।
क्योंकि जो साठ साल वाले हैं उनमें विद्वता हो सकती है, योग्यता हो सकती है, उनमें सब कुछ हो सकती है, लेकिन उनमें जोखिम उठाने और लड़ने की क्षमता नहीं हो सकती है ना।
हम्म।
अगर जाति के हिसाब से लोहिया भी अहीर में पैदा हुए होते, यादव में, कुर्मी में, कुशवाहा में, रेड्डी में, पटेल में,
हम्म।
तो डॉक्टर लोहिया अगर उस जाति में होते, बहुसंख्यक दलित समाज में, जाति में वाले में, या बहुसंख्यक पिछड़ा वर्ग में से, तो आज वोट की राजनीति करने वाले डॉक्टर लोहिया की भी बड़ी पूजा करते।
हम्म। हम्म।
मुझ पर कितना बड़ा भी दंड के अपराध पर मुकदमा चलाया जाए, मैं फांसी पर झूल सकता हूं, लेकिन मैं कह सकता हूं कार्यपालिका हो, विधायिका हो, न्यायपालिका हो, ये सभी अभी सामंतवादी मानसिकता और चरित्र से ग्रसित है। ये अभी भी गांव, गरीब, किसान, मजदूर, निर्धन, निर्बल, पिछड़े, दलित, उपेक्षित, उपहासित समाज का वर्ग है। कि हिंदुस्तान में चार तरह के लोग हैं, सुरक्षित, संरक्षित, आरक्षित और उपेक्षित। गरीबी में पले लेकिन एपीजे अब्दुल कलाम बन जाए, गरीबी में पले लेकिन नरेंद्र Modi बन जाए, गरीबी में पले karpoori thakur बन जाए, गरीबी में पले Bihar का भोला पासवान शास्त्री बन जाए, गरीबी में पले कामराज नाडर बन जाए, गरीबी में पले चरण सिंह बन जाए।
हम्म।
राज सत्ता हाथ मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री बनने के बाद अगर Hukmdev Narayan Yadav कहे कि मैं Yadav वंश में जन्म लिया हूं इसीलिए सब मुझको हटाना चाहता है, तो डॉक्टर लोहिया ने कहा यह अपराधी है।
हम्म।
तब तक संतरे के जैसे ऊपर से एक छिलका में तो दिखाई पड़ता है, लेकिन छिलका हटते हुए फांक फांक अलग है। जब तक वो सभी फांक मिल करके एक नहीं बन जाएगा, जब तक ये जातियां मिटेगी नहीं तब तक Hindutva का वो विशाल विराट रूप प्रकट हो ही नहीं सकता है, चाहे जितने मूड़ी पटक ले कोई। एक अपराधी मुसलमान को पकड़ा जाता है राष्ट्र विरोधी को, तो सारे मुसलमान इकट्ठा हो जाते हैं। एक किसी अपराधी को, Yadav को पकड़ा जाता है तो जात के नाम पर Yadav की जमात खड़ी हो जाती है, राजपूत की जमात खड़ी हो जाती है। तो सभी जाति के लोग अपने जात के अपराधी को, राष्ट्रद्रोही को, समाज विरोधी को अगर सब पूजा करने लगेंगे, इसमें कौन कौन बाकी कौन है? चरण सिंह विद्वान थे, चरित्रवान थे, ईमानदार थे, गांधीवादी थे, निष्कलंक थे, लेकिन फिर भी समाज का एक जातिवादी मानसिकता वाले उनको जाट मानते थे कि चरण सिंह जाट के नेता हैं। किसी बड़े घर में जन्म ले, चाहे वो निकम्मा हो, नाकाबिल हो, मूर्ख हो, अनपढ़ हो, लेकिन तब भी एक वर्ग हिंदुस्तान का है जो उनकी पूजा करता है, उनको श्रेष्ठ बनाने के श्रेष्ठ बनाने की कोशिश करता है। और किसी निर्धन, निर्बल, पिछड़े, दलित, गरीब, आदिवासी के घर में कोई तेजस्वी और प्रतिभाशाली विद्वान और चरित्रवान और राष्ट्रभक्त भी पैदा ले तो उनको एक जाति विशेष के कटघरे में कैद कर दिया जाता है। भारत का लोकतंत्र लोक का नहीं है, इसलिए कि न्यायपालिका में लोक का प्रतिनिधित्व नहीं है, प्रशासनिक सेवा में लोक का प्रतिनिधित्व नहीं है। और ये प्रशासनिक सेवा में और न्यायपालिका में जब तक इस लोक का प्रतिनिधित्व, लोक लोक माने लोक माने कौन?
हम्म। हम्म।
संपूर्ण लोक माने कौन? भारत का सात लाख गांव, सात लाख गांव में बसने वाला कौन? किसान। किसान माने कौन? पशुपालक, हल चलाने वाला, कुदाल चलाने वाला, भैंस पालने वाला, बकरी पालने वाला, भेड़ पालने वाला, ऊंट पालने वाला, गधा पालने वाला, खच्चर पालने वाला, रंग बिरंग की खेती करने वाला, माटी में सोने वाला, अनेकों तरह के मोटे सोटे अनाज खाने वाला, जमीन पर सोने वाला, अपनी भाषा में, अपनी भाषा में, अपनी साज पर, अपने नृत्य में मस्त होकर गाने वाले, ये हैं लोग।
हम्म। नमस्ते हुकुमदेव जी, कैसे हैं?
नमस्ते। ठीक है।
अ, जैसे कि आदर्श भाई बता रहे थे और कह भी रहे थे कि आपसे जो मिलना है वो किसी राजनीतिक तीर्थ की तरह है। बावन साल तक राजनीति में सक्रिय रहे आप और अभी तीन साल से थोड़ा विराम लगा है उस पर। तो जो चहल पहल थी, लोगों की आवाजाही थी, क्योंकि जब राजनीति में सक्रिय रहते हैं तो काफ़ी लोग आते हैं, बहुत बड़े बड़े व्यक्ति मिलना चाहते हैं, लेकिन क्या इससे राजनीति से निकलने के बाद आम जीवन में क्या वही आवाजाही है या उस पर भी विराम लग गया है?
देखिए हरिहन जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
और वो आदर्श जी आए थे मेरे पास,
हम्म।
वो भी तकनीकी विद्या के ऊंची शिक्षा प्राप्त किए हुए हैं। आप लोग भी आज के जो युवा वर्ग के लोग हैं करीब करीब सभी कुछ न कुछ क्षेत्र के ऊंचा ज्ञान रखे हुए हैं, अब विशेषज्ञता भी है कुछ न कुछ अपनी जगह पर। यह इस पीढ़ी की विशेषता है। शायद शायद ऐसा ही युग अगर हम लोगों को मिला होता अपने समय तो भारत का भूगोल, इतिहास और राजनीति सबकी धारा बदल गई होती, लेकिन हमें उस समय नहीं मिला। हमको तो अविकसित भारत मिला, गांव में सड़क नहीं, घुटने पर कीचड़, बाढ़ प्रभावित, खाने को पेट में भरपेट रोटी नहीं, सोने को अच्छे ज़मीन नहीं, बिजली का दर्शन नहीं, मिट्टी तेल का ढिबरी, उसके लालटेन में पढ़ो, और वैसी ज़िंदगी जीते जीते पचास बरस नहीं बासठ बरस मेरी ज़िंदगी का इस राजनीति में गया, क्योंकि मैं उन्नीस बीस साल की अवस्था से राजनीति में सक्रिय हो गया था। ग्राम पंचायत का बीए थर्ड ईयर में जब मैं पढ़ रहा था तब मैं ग्राम पंचायत का प्रधान बन गया था। और उन्नीस सौ बासठ में लॉ फर्स्ट पार्ट में पढ़ रहा था तो बिहार विधानसभा का प्रजा Socialist Party से karpoori thakur जी ने सूरज बाबू ने लड़ा दिया तो चुनाव भी लड़ गया था बासठ में असेंबली का चुनाव।
लेकिन ये तो बहुत ही विरला होता होगा कि उस समय इतने युवा अवस्था में किसी को सरपंच बना दिया जाए।
अब गांव के लोगों की इच्छा थी।
हम्म।
उससे पहले मेरे चाचा जी थे, कांग्रेस के नेता थे, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के मेंबर भी बने थे, फ्रीडम फाइटर भी थे। मेरे पिताजी, आठ चाचा, चार चचेरा भाई, मेरे गांव के दो सहनी निषाद बाप बेटा, दो बढ़ई, दो चचेरे भाई, दो बढ़ई, ये सभी लोग सर वो अगस्त क्रांति में बहुत सक्रिय भूमिका लेके तोड़ फाड़ किए थे। रेल पुल पटरी उखाड़ पुखाड़ सब गिरफ्तार हुए थे, जेल गए थे।
हम्म।
मेरी माँ भी मुझे अपने गोद में लेके मेरे मामा के गांव ले गई थी। तीन बरस तक मैं मामा के गांव में घर में ही पला था। सभी लड़े काफ़ी, जो भी संपत्ति थी उस समय, ये नहीं थे कि ज़मीन नहीं थी। हमारे दादाजी के बाद हमारे पिताजी और चाचा जी थे, तब भी मेरे पास ज़मीन थी, कोई लगभग आप समझिए सौ एकड़ ज़मीन थी, लेकिन दो तीन महीने बाढ़ में वो ज़मीन डूबी रहती थी, या सौ सौ बीघा ज़मीन जोतता था, और किसी किसी साल बीस मन पच्चीस मन धान हो तो साल भर खाने के लिए भी लोगों की चिंता रहती थी।
तो वो लोग गए थे, चार चार साल सजा हुई थी, फिर हाई कोर्ट हाई कोर्ट से सब मिले। उनके गांव में मैं, मेरे पूर्वजों के द्वारा स्थापित मंदिर था तो उसको मैंने बनाया है, उसी पर उन स्वतंत्रता सेनानियों का एक शिलापट लगा दिया है स्मृति में कि भाई कौन खोजेगा गरीब को, कौन खोजता है।
हम्म।
तो मैंने सोचा कोई खोजे न खोजे, हम हमारे ये पूर्वज थे, हम लगा देते हैं। और अपने अब गांव के बच्चे सबको जाते हैं, कभी मंदिर पर बैठते हैं तो उनके साथ कुछ कीर्तन भजन करते हैं और फिर उनको कहते हैं कि इसको याद रखना। और मेरा पोता है, वो भी मैकेनिकल इंजीनियर है, नौकरी नहीं किया, वहीं रहता है, अपना कुछ राजनीति करता है, कारोबार, भाजपा का मंडल अध्यक्ष है। तो उसको कह देते हैं कि इसके रंग पेंट को देखते रहना। अभी कहे थे रंग पेंट कर दो और सबको कहो कम से कम पंद्रह अगस्त, छब्बीस जनवरी, नहीं तो नौ अगस्त को सब वो स्वतंत्रता सेनानी के परिवार के जो लोग हैं इकट्ठा होके उसी शिलालेख पर फूल चढ़ा दे।
हम्म।
कौन चढ़ाएगा, कोई चढ़ाने थोड़े जाएगा। अब नरेंद्र Modi खोज रहे हैं भूले बिसरे को, शायद शायद इसमें सफलता मिले, भूले बिसरों का भी, अनजान को भी जान मिल जाए, अन जिनकी पहचान नहीं उनको पहचान मिल जाए।
हम्म। यही बहुत बड़ी बात।
यही बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। और जो इस काम को करे, समझिए वही वही इस राष्ट्र का असली सेवक है, असली सेवक है। भूले बिसरे, भूले बिसरे को याद करना, उनकी पहचान देना, उनके उनके गुणों का गान कर कर देना, उनके यश की कहानी लिख देना, कहानी लिखवा देना। अब देखिए कहाँ तक नरेंद्र Modi जी सफल होते हैं, क्योंकि उस रास्ता में विरोध भी बहुत है ना।
हम्म।
विरोध इस माने में है कि जो डॉक्टर लोहिया कहते थे, जो समृद्ध लोग हैं, संपन्न लोग हैं, सामंतवादी लोग हैं, उनकी मानसिकता अलग है,
हम्म।
चिंतन, मानसिकता, चिंतन अलग है और व्यवहार अलग है। जिसको कहिए, शब्द कुछ कड़ा होगा कि जैसे कालनेमी था, था तो राक्षस, लेकिन साधु बन के हनुमान जी के मार्ग में बाधा पड़ने गए, पैदा करने गया।
हम्म।
और राम का विरोधी है, राक्षस है, रावण कुल का है, लेकिन वो भी राम राम रट रहा है, राम नाम कि हनुमान जी को कुछ देर के लिए कदम को रोक दे।
तो डॉक्टर लोहिया उसको सैद्धांतिक भाषा में बड़े अपने ढंग से कहते थे। अब मैं तो अपने गांव के गमार लोगों को समझाने के लिए पैदा हुआ था ना, तो मैं उनको उसी भाषा में समझाता जिसमें वो समझ सके।
हम्म।
उनको हम इतने लफ लच्छेदार भाषण जो आजकल राज्यसभा लोकसभा में बहुत नेता देते हैं, लच्छेदार, हाँ, शास्त्र पुराण सब बोलते हैं, तो, तो वो हम हमारे जो जिनको हम जगाने गए थे उनको उनको क्या पता, तो उनको समझाते थे।
हम्म।
तो इसी तरह हिंदुस्तान में देश आज़ाद हुआ। आज की जो युवा पीढ़ी के लोग हैं उनके पास में तकनीक है, जानकारी प्राप्त करने के लिए साधन है, उनमें प्रतिभा है, योग्यता है, क्षमता है, तेजस्विता है, पुरुषार्थ है, सब कुछ है। लेकिन लेकिन जब तक दृष्टि नहीं बनेगी तब तक दिशा नहीं निर्धारित होंगे, जब तक दिशा निर्धारित नहीं होंगे तब तक लक्ष्य तक नहीं जाएंगे, और जब तक लक्ष्य तक नहीं जाएंगे तब तक वो दुनिया में कुछ करके नहीं जा सकते हैं।
हम्म।
जो कबीरदास जी ने कहा कि दर्शन करना चाहिए तो दर्पण माजत रहिए, दर्पण में लागा काई तो दरस कहाँ से पाई। बुनियादी बात आप लोग भी चिंतन करिए, कभी सोचते हैं, आप लोगों को भी सोचना चाहिए कि देश आज़ाद हुआ, राजनीतिक व्यवस्था में कहा गया लोकतंत्र, असामाजिक व्यवस्था में रहा सामंतवाद। तो लोकतंत्र और समाजवाद एक दूसरे का दुश्मन है। जहां सामंतवाद होगा वहां लोकतंत्र नहीं रहेगा, जहां पूंजीवाद और सामंतवाद होगा, तानाशाही होगी, वहां लोकतंत्र नहीं होगा, जहां लोकतंत्र होगा वहां पूंजीवाद, तानाशाही और सामंतवाद नहीं होगा। दोनों एक दूसरे के दुश्मन है ना, विपक्ष विरोधी है, शाश्वत लड़ाई है दिन और रात के जैसे। तो हिंदुस्तान में लोकतंत्र तो आ गया गांधी जी के और स्वतंत्रता सेनानियों की कृपा से, और उसमें महात्मा गांधी की सबसे ज़्यादा then है, कोई माने न माने।
हम्म।
लोकतंत्र तो आ गया, लेकिन सामाजिक तंत्र तो वही रहा सामंतवादी। तो सामंतवादी समाज और सामंतवादी चिंतन से लोकतांत्रिक व्यवस्था सफल हो, इस पर आज के नौजवानों को विश्वविद्यालयों में चिंतन करना चाहिए कि ये अंतर्विरोध है, अंतर्द्वंद है,
हम्म।
जिसको आप लोग विज्ञान की भाषा में, आदर्श सब जो टेक्नोलॉजी पढ़े हुए हैं उस भाषा में, ये इनर कंट्राडिक्शंस है और इनर कन्फ्लिक्ट है।
हम्म।
तो जब तक अंतर विरोध अंतर विरोध रहेगा और अंतर्द्वंद रहेगा तब तक उसमें गति नहीं आएगी, गति अवरोध होगा।
लेकिन ऐसा अ, कह सकते हैं कि जो मानव व्यवहार है वो ऐसा हो गया है कि अब ये इनर कॉन्फ्लिक्ट्स और contradictions में जीने की आदत हो गई है, क्योंकि आज हम जो जीवन देख रहे हैं वो दोनों ही तरीके से ट्रेडिशन भी और मॉडर्निटी भी, आधुनिकता भी और ट्रेडिशन दोनों के बीच में कहीं ना कहीं फंसा हुआ है। जैसे हम अपनी पीढ़ी की बात करें तो जैसे आपने कहा कि कितनी गरीबी आपने देखी, वो जैसे हम बड़े हो रहे थे उन्नीस नब्बे के दशक में, तो वो गरीबी भी देखी है गाँव की, और एक तरीके से बदलाव आमूलचूल परिवर्तन होते भी देखा है। वो 20 साल के अंतर में इतना अंतर आ गया गांव के जीवन में, आपने तो देखा ही है, लेकिन आपने 30-40 साल पहले जो जीवन के 50 साल वो उस स्थिति में गुजारे जो बिल्कुल जहाँ पे आशा की किरण ही नहीं दिखती थी। लेकिन ये जो पीढ़ी है जो हमारे 30 साल की 35 साल की, उन्होंने एक बहुत परिवर्तन देखा है अपने ही बचपन में। तो ये एक एक दुविधा उनके लिए ज़्यादा है कि वो contradictions में जीना कहीं ना कहीं सीख गए है, ये कम से कम ये पीढ़ी तो।
नहीं, सीखे नहीं है।
हाँ।
वो उस जिसको कहिए अंतर्विरोध और अंतर्द्वंद जो है उसमें वो फंसे हुए हैं।
हम्म।
एक है गति, जैसे मिलिट्री में है या संघ में जो स्वयंसेवक को कहा जाता है, तो खड़े खड़े उनको कराया जाता है कदम ताल। तो कदम ताल में कदम ताल पैर तो चलता है ना, शरीर चलता है, लेकिन गति नहीं है ना, है दोनों। तो हम फंसे हैं कहाँ कि हम एक तरफ अपनी प्राचीनता को पूर्ण पूर्णता में, अपनी प्राचीनता को संपूर्ण रूप में पकड़े रहना चाहते हैं और नवीनता को भी ग्रहण करना चाहते हैं,
हम्म।
तो ये नहीं होगा। हमको प्राचीनता में ही नवीनता को लाना पड़ेगा और नवीनता को प्राचीनता के साथ जोड़ना पड़ेगा। ये विज्ञान है, ये विज्ञान है जिसको कहते हैं रूपांतरण।
बिल्कुल।
जो नरेंद्र Modi का है रूपांतरण, उनका जो नीति आयोग है, तो मैं समझता था कि नीति माने ये सरकार की पॉलिसी एंड प्रोग्राम है, सो यही समझते रहा मैं भी।
हम्म। हम्म। सब यही समझते।
लेकिन नीति आयोग के एक उपाध्यक्ष बने कुछ दिन के लिए, तो उनको मैंने बधाई के लिए, मेरे मन में कुछ आया तो मैंने एक बधाई संदेश भेजा के साथ कुछ नीति आयोग को मैं कुछ लिखते रहता हूँ कि नीति आयोग को क्या करना चाहिए।
हम्म।
तो उनका जो मुझको उत्तर आया तो मैं उनके लेटर हेड पर पढ़ा तो उस पर लिखा था National Institute of Transforming India.
तो मैंने कहा नीति आयोग तो नीति नीति आयोग तो आयोग कमीशन है, लेकिन यह है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन नहीं, ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया।
इंडिया।
तो इसका पूरा मतलब हुआ कि रूपांतरित भारत का राष्ट्रीय संस्थान, रूपांतरित। तब तब मेरे वहीं पर से मैं सोचने लगा कि डॉक्टर लोहिया उस समय समाजवादियों को हम लोगों को कहते थे कि तुम अपने में निरंतर बदलाव की प्रक्रिया को स्वीकार करो और तुम निरंतर बदलते रहो, सोते जाग सोते जागते सोते भी बदलते रहो।
हम्म। हम्म।
तो फिर बीच में हंस के उन्होंने कहा अरे सोते समय में कहाँ से बदलोगे, सोए रहोगे। लेकिन बदलने की प्रक्रिया, नया समाज नया मन विषय पर जब भाषण दे रहे थे उस पर कि तुम अपने को निरंतर बदलते रहो, तो ये उन्होंने कहा, यही तो वैज्ञानिकता है। वैज्ञानिकता क्या है? बदलते रहना, अहर्निश, चाहे चाहे वह भौतिक रूप से हो, चाहे वह सूक्ष्म रूप से हो। और हम ही बचपन में जन्म लिए, माँ के गर्भ में आए।
हम्म।
जब माँ के गर्भ में हम आए थे उस समय मैं कितना कितना एक छोटा सा अदृश्य जीन था, अदृश्य, एक एटम के जैसे, और वहाँ एटम से विकसित होते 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 आया और मैं आज यहाँ तक आया हूँ। लेकिन हम ही को नहीं पता लगा, समाज को नहीं पता लगा, और हमारा आकार में रूपांतरण हुआ, प्रकार में रूपांतरण हुआ, रूप में रूपांतरण हुआ, रंग में रूपांतरण हुआ, विचार में रूपा हुआ ना रूपांतरण, लेकिन इस सहजता के साथ।
हम्म।
एक है कि सहज प्रक्रिया से रूपांतरित होना, एक है बल प्रयोग से रूपांतरण करना। तो डॉक्टर लोहिया कहते थे कि जैसे चिड़िया अंडा में अंडा देती है, उसे बच्चा है, लेकिन वह बच्चा अंदर से स्वयं उसमें पक्षे चोंच से तोड़ तोड़ के तब उस पिंड से निकलता है। बाहर से अगर उसको तोड़ा जाए तो बच्चा शायद जिंदा रहे या नहीं रहे। दूसरा उदाहरण देते थे कि सांप के शरीर पर केचुल होता है और वह केचुल में सांप जब जकड़ा रहता है, क्योंकि उसके पुराने चमड़े जो हैं वह परत दर परत से धीरे धीरे उखड़ते हैं और उसके अंदर से नवीन चमड़ा कोमल जो बचपन में होता है वो ऐसा निकलता है।
हम्म। हम्म।
तो सांप जब हिलता है तो उसको असहनीय पीड़ा होती है, क्योंकि कोमल चमड़ा में उसी का अपना ये चमड़ा कहीं कहीं चुभता है और सांप लिपटा रहता है। लेकिन डॉक्टर लोहिया कहे कि दुनिया का कोई भी सर्जन उसको सांप को उस केचुल से बाहर निकालने का प्रयत्न अगर करेगा तो शायद सांप जिंदा न बचे।
हम्म।
इसलिए सांप को स्वयं ही उस केचुल से निकलने का प्रयत्न करता है। और एक बिंदु आता है जब उस बिंदु पर सांप पूर्ण रूपेण से कठोर साहस करता है और एक क्षण के लिए उसको मृत्यु के जैसे असहनीय वेदना होती है, लेकिन उसको फाड़ के बाहर निकलता है तो उसका शरीर बिल्कुल नवीन हो जाता है और फिर वो नए जीवन को प्राप्त कर लेता है। उसी प्रकार इस समाज को सहज ही अपने आप, अपने से ही उस सांप के जैसे केचुल को फाड़ के निकलना पड़ेगा, लेकिन फाड़ना पड़ेगा उसी को।
हम्म। कोई और नहीं आएगा।
अंडा के चिड़िया जो है अंडे के अंदर, उसको स्वयं ही अपने चोट से धीरे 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 चोट मार के उस परत को तोड़ के बाहर निकलना पड़ेगा। तो हम हम उस केचुल को तोड़ना नहीं चाहते, हम उस अंडा को फोड़ना नहीं चाहते, और उसी अंडे में, उसी केचुल के अंदर हम नवीनता को भी देखना चाहते हैं। यही है जिसको मैंने कहा, यही है अंतर्द्वंद, अंतर्विरोध।
हम्म।
अंतर्विरोध के दोनों कैसे संभव है?
सही बात।
अब भारत यही है कि हम कट्टरता को छोड़ना नहीं चाहते और उदारता में जाना चाहते हैं, तो कैसे होगा? दोनों तो प्रतिद्वंदी है ना।
हम्म।
हम सर्वभाव समभाव कहना करना भी चाहते हैं, लेकिन अपने धर्म की कट्टरता को छोड़ना भी नहीं चाहते हैं, तो कैसे होगा? कैसे होगा? हम लोकतंत्र को अपनाना भी चाहते हैं, अपनाना भी चाहते हैं, लेकिन लोक को उस तंत्र में संपूर्ण भागीदारी नहीं देना चाहते हैं।
हम्म।
ये लोकतंत्र, ये हुआ मंत्र, यह मंत्र लोकतंत्र। तंत्र ऐसा व्यवस्था, तंत्र माने व्यवस्था, व्यवस्था। तो उस व्यवस्था में वो ऐसी व्यवस्था जिसमें, जिसकी धुरी लोक हो, लोक माने जन नहीं, एक है जनतंत्र, एक है लोकतंत्र।
हम्म।
जन में और लोक में फर्क है। जन का बहुत ही अति साधारणीकरण है लोक,
अच्छा।
अति साधारणीकरण लोक है।
तो लोक का माने जो समाज के अंदर निर्बल, निर्धन, जिसको गांधी कहते थे कि जो समाज का सबसे निचला है, गरीब, वो जिस, जब उसको तुम्हारे बजट से लाभ मिलेगा और उसके जीवन में कुछ खुशहाली आएगी, तब समझना कि तुम्हारा बजट सही है। जिसको दीनदयाल जी ने कहा अंत्योदय, कि अंतिम में जो मानव है सबसे अंतिम, उसका उदय। लोहिया ने कहा समता, समता। दीनदयाल जी ने कहा समरसता। गांधी जी ने कहा सबसे जो निचला है पैदान पर उसका उत्थान। देखिए शब्द अलग अलग हैं, लेकिन चिंतन की धारा और प्रवाह एक है।
हम्म।
प्रवाह धारा एक है, दिशा एक है। हाँ, कार्यान्वयन में अलग हो सकते हैं, हो सकते हैं।
बिल्कुल,
आप आप इस तरीका से करना चाहे, मैं इस तरीका से करना चाहूँ, वो उस तरीका से, ये तो होना एक ही है।
लेकिन उद्देश्य वही है। हम्म।
हमारा लक्ष्य निर्धारित है, लक्ष्य निर्धारित है, उस पर जाने के लिए राह अनेक हो सकते हैं, लेकिन जब हमारा लक्ष्य एक होगा, निश्चित, निर्धारित, दिशा निर्धारित, लक्ष्य निर्धारित, वहां तक पहुंचने के लिए चलेंगे तो रास्ते अनेक हो सकते हैं, उस पर हम बहस करेंगे, ये रास्ता, ये रास्ता, ये रास्ता, लेकिन सबके जाने का उद्देश्य क्या है?
हम्म।
एक ही लक्ष्य एक है, एक है।
हम्म।
लेकिन जब लक्ष्य एक नहीं हो, जब एक लक्ष्य नहीं हो, दृष्टि भेद हो, तो जब दृष्टि भेद होगा तो मन भेद होगा। मतभेद, लोहिया कहते थे कि मतभेद होना चाहिए, लेकिन मन भेद नहीं होना चाहिए।
हम्म।
मन भेद हमारे जो विपक्षी हैं, हम लोग कहते थे कि विरोधी को तुम विपक्षी समझो, लेकिन उसको अपना दुश्मन मत समझो। तुम विधानमंडल में उनके साथ लड़ो, लेकिन उसके बाहर आओ तो दोनों हाथ में हाथ मिला के हंसो, एक साथ बैठे खाओ। और कभी तुम्हारे विपक्षी संकट में पड़े तो सबसे पहले तुम जाके उनके सहायता में खड़े हो जाओ।
लेकिन ये आज की राजनीति में ये तो सोचा भी नहीं जा सकता कि ऐसा हो सकता है, कुछ राजनेताओं को छोड़ के।
इसीलिए मैंने इसीलिए मैंने न कहा, नरेंद्र मोदी भी कई बार मन से बोलते हैं,
हम्म।
हाँ, कि विपक्षी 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 होते हैं, लोकतंत्र में दुश्मन नहीं होते हैं। कहीं ना कहीं कोई पढ़ते रहे हैं, जिन जीवन गुजारे लोहिया जी को भी पढ़े होंगे।
हम्म।
हम एक है बोलना, एक है बिन बोले करना।
हम्म।
धार्मिक आदमी बोलता है, आध्यात्मिक आध्यात्मिक आदमी बिन बोले करता है, दोनों में फर्क यही है, लेकिन करता है दोनों वही। हाँ, धार्मिक आदमी धार्मिक आदमी बोलता है, असांप्रदायिक आदमी चिल्लाता है, आध्यात्मिक आदमी मौन भाव से चलता है, मौन भाव से।
हाँ।
बस।
ये ये हमारा जो पहला प्रश्न था उससे बहुत दूर आ गया हूँ, जो कि पिछले तीन साल में जो राजनीतिक जीवन से विराम मिला उसके बाद ऐसे आवाजाही है लोगों की, या वो जो सत्ता का जो साथ घूमते हैं वो खत्म हो गए, वो चले गए हैं?
देखिए, दो तरह के हैं, एक है लोगों को मेरे पास आना, और एक है मुझे लोगों के पास जाना।
हाँ। हाँ।
तो लोकतंत्र है लोगों के पास जाना, और अधिनायक तंत्र है लोगों को आना।
ये बहुत होता है अधिनायक तंत्र, फिर हम कह सकते हैं कि बहुत प्रबल है हमारे देश में।
प्रबल है, प्रबल है, क्योंकि जिसको कहिए लोकतंत्र है, तो आप पढ़ेंगे उसमें तो आपको कोई लेख मिलेगा शायद, मैं parliament में भी बोला कि हमारे यहाँ लोकतंत्र है, लेकिन हमारे यहाँ है लोकतांत्रिक अधिनायकवाद, लोकतांत्रिक तानाशाही, लोकतांत्रिक परिवारवाद, लोकतांत्रिक भ्रष्टाचारवाद, लोकतांत्रिक जातिवाद। हमने सबका जितनी दुनिया के अंदर दुनिया के अंदर जितनी निकृष्टता है, उन सारी निकृष्टताओं को हमने लोकतंत्रीकरण कर दिया है। कि हम क्या करें, पंडित नेहरू कहते हैं हम क्या करें, अब जनता चाहती है। तो लोहिया उस समय हम लोगों को पढ़ाते थे कि दो होते हैं, एक है नेता, एक है नायक।
हम्म।
नेता वो है जो जनता के मर जनता के जनता की भावनाओं के अनुकूल चले, वो है नेता। आज जो जन भावनाओं को अपने सिद्धांत के अनुकूल मोड़ के ले चले, वो है जननायक। वो वो लोग लोगों को अपने राह का राही बनाता है। गांधी की जितनी गाली दे दे गांधी को, जितनी निंदा करे, लेकिन गांधी अगर अपने जीवन में अहिंसा को मानते थे, सत्याग्रह को मानते थे,
तो उसको जीते भी थे
उस पर जीते भी थे, चलते भी थे, डिगते नहीं थे।
और अपने सिद्धांतों पर जनता को चलाने की जो शक्ति थी वो वो भी थी।
आ, जनता को अपने अपने राह का राही बनाए, राष्ट्र को जो अपने राह का राही बना ले जनता को, वो है नायक।
हम्म। हम्म।
आज जो भीड़ के साथ मिलके चले वो है नेता।
हम्म।
तो भीड़ की ना कोई दिशा है, न भीड़ की कोई दृष्टि है, न भीड़ का कोई संकल्प है, न भीड़ का कोई लक्ष्य है, न भीड़ का कोई आदर्श है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। तो गांधी को देखिए, लोहिया को देखिए, दीनदयाल को इस कसौटी पर कसिए, और अभी वर्तमान में नरेंद्र Modi को भी इस कसौटी पर कसिए।
हम्म।
तो फिर कहेंगे लोग कि क्या आपके नज़र में नरेंद्र Modi है? तो हम कहते हैं मेरे गुरु ने कहा था कि तुम लोग चिंता मत करना, भ्रष्टा भ्रष्टाचार और किसी चीज की जब व्याख्या करना तो लोकतंत्र को हमेशा याद में रखना।
हम्म।
लोकतंत्र है इक्यावन का राज। अगर कोई व्यक्ति इक्यावन प्रतिशत ईमानदार है तो तुम उसको ईमानदार मान के चलो।
हम्म।
अगर किसी के जीवन में इक्यावन प्रतिशत शुद्धता है तो तुम मान के चलो लोकतंत्र की लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक मानसिकता से, हाँ कि भाई लोकतंत्र में इक्यावन प्रतिशत, तो इसके इसमें इसके इसमें इक्यावन प्रतिशत शुद्धता है, तो हम मान के चले लोकतांत्रिक व्यवस्था से कि शुद्ध है और इसको और ज्यादा शुद्धता की ओर ले चलना है, लो चलना है।
हम्म।
एक है जो संपूर्ण पूर्ण शुद्धता की बात करता है, जो कभी प्राप्त हो नहीं सकता, तो कट्टरता है। सौ फीसदी सौ फीसदी शुद्ध सोना का कोई आभूषण बनेगा? तो सो, सोना का जो गिट्टी है ईंटा, तो उसी में छेद करके गले में लटका लो,
कुछ तो मिश्रण होगा। <laughs> तराशना तो पड़ेगा।
आभूषण तो नहीं बनेगा।
हम्म।
और लोकतंत्र, लोकतंत्र तो को तो कुछ न कुछ आभूषण भी बनाना है ना।
हम्म।
तो लोकतंत्र जो मैंने आपको कहा कि हमारे पास हमारे पास कोई आवे नहीं आवे, हम खुद चले जाते हैं, अपने मधुबनी में चले जाते हैं।
हम्म।
हमारे पार्टी का ना कोई काम, ना पार्टी का कुछ प्रोग्राम, कुछ नहीं, अपना जीवन गुजार लिए। सर्किट हाउस है, उसमें रहने की सुविधा है आसानी से, वहाँ साथी लोग हैं। जब पहुँचता हूँ मालूम होता है तो सब किसी निमंत्रण रहता है कि एक शाम मेरे यहाँ, एक शाम मेरे यहाँ, एक शाम मेरे यहाँ, एक शाम मेरे यहाँ, भोजन भोजन भोजन।
हम्म।
बस हम अपने उनको कहते रहते हैं आज रात में आपके यहाँ आ जाएंगे घूमते फिरते, आज दिन में आपके यहाँ आ रहे हैं।
हम्म।
चला जाता हूँ वहाँ, वो दस पाँच लोगों को, गांव के लोगों को जुटा के बैठाए रहते हैं।
अच्छा।
वो दस बीस लोग जुटते रह बैठे, उनके साथ बैठ करके राजनीति का, धर्म का, अध्यात्म का, मानवीय पीड़ा का चर्चा करते हैं,
हम्म।
चर्चा करते हैं।
और फिर वहाँ के पार्टी का जो यूनिट का जो पटवारी है, उस पटवारी को भी सूचना करा देते हैं कि भाई तुम्हारे यहाँ हम आ रहे हैं, तुम अपने, अपनी सेना को भी कहीं इकट्ठा करके रखो तो कहीं पर बैठ के उनसे भी चर्चा कर लेंगे।
<laughs> हाँ।
लंबा संपर्क है। हाँ, कोई सत्ताईस अट्ठाईस साल, अट्ठाईस, सत्ताईस अट्ठाईस साल जिस समाज के साथ और जिस संगठन के लोगों के साथ जीवन गुजारे, उनके साथ तो घनिष्ठता, आत्मीयता है ना, तो कह देते हैं तो वो दस बीस पच्चीस जैसी जो जुटा के अपने रखते हैं।
हाँ। घनिष्ठता है, बिल्कुल।
उसमें भी मैं उनको कहता हूँ कि चालीस वर्ष से नीचे वाले लोगों को ज़्यादा जुटाना, बूढ़ा सबको, बूढ़ा सबको अलग बैठाना, और चालीस वर्ष से कम उम्र वाले को मेरे सामने बैठाना, मैं उनसे चर्चा करूँगा।
हाँ। हाँ। हाँ।
हाँ,
तो हम क्वालिफाइड हैं इसके लिए। <laughs>
इसलिए कि हमको देखिए, कोई आदमी डॉक्टर लोहिया समाजवादियों को हमेशा कहते थे कि जब तुम्हारा उम्र पैंतालीस पार करे तो तुम अपना संबंध वहां नीचे बीस साल के नौजवान से जोड़ के रखो, तुम्हें साठ साल वाले से अपना रिश्ता तोड़ लो,
हाँ। हम्म।
क्योंकि जो साठ साल वाले हैं उनमें विद्वता हो सकती है, योग्यता हो सकती है, उनमें सब कुछ हो सकती है, लेकिन उनमें जोखिम उठाने और लड़ने की क्षमता नहीं हो सकती है ना।
हम्म।
बारह बजे जेठ की दोपहरिया, चिलचिलाती धूप है, लू चल रही है, और उस समय मुझे यहाँ पहुंचना है, अपने संगठन के काम से हो या देश के काम से, तो जो चल पड़े उस आग की दरिया में, वो जोश तो जवानी में ही है ना। हम भी, हम भी कभी जवानी को देख के आए ना साहब।
हाँ।
आप लोगों की दुनिया से, आप लोगों की दुनिया से मैं हो के आया हूँ, लेकिन मेरी दुनिया में आप आए, आएंगे कभी तब देखेंगे, लेकिन मैं आपकी दुनिया से हो के आया हूँ, इसीलिए मैं उस दुनिया की बात करता हूँ कि हम भी कभी समाजवादी आंदोलन में थे, जवानी थी, अंधेरी रात, उस समय रोशनी भी नहीं, बिजली नहीं, कुछ नहीं, टॉर्च भी नहीं, टॉर्च भी नहीं लेके चलते थे कभी आंदोलन के समय में कि कोई देख न ले, पुलिस वाला कहीं किधर, किधर से खबर न कर दे।
हाँ।
तो अंधेरी रात में चल रहे हैं, कीचड़ है, कादो है, न सांप न बिच्छू न कीड़ा, किसी का डर नहीं है, निर्भय होकर के चलते चले जा रहे हैं, चलते चले जा रहे हैं।
हम्म।
इसीलिए ना हम कहते, जिधर जवानी चलती है उधर जमाना चलता है, तलवार की धारों पर चलकर इतिहास नया तब बनता है। इतिहास ऐसे थोड़े बनता है, ये बूढ़े लोगों से इतिहास बनता है।
<laughs>
मार्गदर्शक, वो मार्गदर्शक हो सकते हैं,
हाँ।
वो दिशा दिशा दे, दे सकते हैं।
तो ये जो मोदी जी वाला जो पिचहत्तर साल के बाद रिटायरमेंट वाला सिस्टम है, ये सही है?
हम तो डॉक्टर लोहिया कहते थे हम लोगों को कि राजनीति में भी सीमा लगाओ, उम्र की सीमा लगनी चाहिए।
हाँ। हम्म। आपने एक बहुत अच्छी बात उसमें लिखी है अपने एक लेख में कि जो हम बाहर जो है अमेरिका में टर्म लिमिट्स बोलते हैं उसको, कि दो दो बार ही बन सकता है एक, चाहे प्रेसिडेंट है चाहे आपका वो है, सेनेट में थोड़ा बन सकते हैं ज़्यादा, पर आपने लिखा है कि तीन बार का लिमिट होना चाहिए कि अगर सांसद बन रहे हो तो तीन बार बन बन के उसके बाद नहीं बन सकते।
हाँ। हाँ।
ऐसा नहीं है कि तीन बार बन गए फिर छूट गए फिर फिर से आ गए राजनीति में।
देखिए,
तो इससे क्या है कि जवान लोग भी, उनको भी मौका मिलता रहता है। अब वो सत्तर साल तक अस्सी साल तक वही बने रहते हैं, क्योंकि कितनी बार भी बन जाओ, छह बार सात बार आठ बार, कोई हटाने वाला ही नहीं है, उनका कद इतना बड़ा हो जाता है।
ये ये मैं नहीं, वो जो लोहिया थे ना,
हाँ।
वो दो बात कहते थे, सिद्धांत और कार्यक्रम।
हम्म।
आप पढ़ेंगे उनकी किताब, सगुन निर्गुण किताब है, सगुन निर्गुण असगुन।
हम्म हम्म।
तो निर्गुण सिद्धांत है निर्गुण, और कार्यक्रम है सगुन।
हम्म।
सिद्धांत है निर्गुण, कार्यक्रम है सगुन। जैसे सिद्धांत है समरस समाज भाजपा का, दीनदयाल जी का, लोहिया का है समता, संभव समता, आदर्श है समता, लेकिन कार्यक्रम है संभव समता, क्योंकि पूर्ण समता कभी प्राप्त हो ही नहीं सकता, क्योंकि हम जो जो बढ़ते जाएंगे तो तो समता का क्षेत्र भी विकसित होता जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो संभव समता असमरसता, ये है सिद्धांत निर्गुण।
हम्म।
अब उसको जब हम कार्य रूप में आएंगे तो होगा सगुन। सगुन माने करोगे कैसे, बताओ करोगे कैसे?
हम्म।
तो समरस, समरस का मतलब हुआ कि समाज के अंदर जो कुछ भी है, जो कुछ जो कुछ अगर खूब व्यापकता में जाए, जिसको लोहिया कहते थे कि तुम अपने को विस्तारित करो।
हम्म।
विस्तारित करने का मतलब कि तुम अपने को विस्तारित करते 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 अप टू इन्फिनिटी तक जाओ। तो जिसको हमारे धर्मशास्त्र में, हमारे हमारे वेद में बताया गया कि यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे, यथा ब्रह्मांडे तथा पिंडे, कि तुम पिंड हो, तुम अपने को इतना विस्तारित करते करते जाओ कि तुम संपूर्ण ब्रह्मांड में अपने को लय, लय कर दो।
हम्म। हम्म।
असंपूर्ण ब्रह्मांड को इतना संकोचन करते करते आओ कि तुम अपने पिंड में ले आओ। अर्थात एक एटम से संपूर्ण ब्रह्मांड के बन में जाओ और संपूर्ण ब्रह्मांड को एक एटम में देखो, अणु में देखो।
तो अगर मान लीजिए हम इसको कहें समरस, तो समरस माने किसको? राष्ट्र को समरस। राष्ट्र माने राष्ट्र के मनुष्य हैं, जितने प्राणी हैं, जीव मात्र हैं, वनस्पति हैं, पेड़ है, पौधा है, धरती है, जंगल है, पहाड़ है, यह सब हैं। तो व्यापकता में जब हम समरस कहेंगे तो हमको ऐसी व्यवस्था करनी है कि सबको समान रूप से रस मिले। अगर केवल नागरिक की बात करें तो सभी नागरिक को समान रस मिले। तो समान रस जब देंगे तो इसको जब कार्य रूप में लाएंगे तो समान रस तब जब समतल होगा तब,
हम्म।
समतल होगा तब, असमतल होगा कब? जब ऊंच नीच का भेद मिटेगा तब। अब ऊंच नीच कितने प्रकार के हैं, अब हम आपको ले चलेंगे जिसको डॉक्टर लोहिया हम लोगों को कहते थे कि उसको सूक्ष्मता में व्याख्या में जाओ, खोजो।
हम्म।
अब ऊंच नीच का भेद कितने प्रकार है? जन्म का भेद है, रंग का भेद है, लिंग का भेद है, धन अर्थ का भेद है, तकनीकी भेद है, ये सब भेद है। तो आप कहेंगे कि तकनीकी भेद, हाँ, डॉक्टर लोहिया साधारण से समझाते थे उस समय कि जिस काम को अमेरिका तीन मिनट में करता है, रूस उसको पाँच मिनट में करता है, चीन उसको आठ मिनट में करता है, भारत उसको चौदह मिनट में करता है। तो जो एक सामान अमेरिका एक तीन मिनट में बनाता है, भारत उसको चौदह मिनट में बनाता है। अगर हम उसके कीमत पर लेन देन करेंगे तो अमेरिका का तीन मिनट देंगे, हम अपना तेरह मिनट देंगे।
हम्म।
इसलिए दुनिया में विश्व के व्यापार का सिद्धांत मुद्रा नहीं होनी चाहिए, समय का भी मूल्यांकन करो कि हमारा तेरह मिनट जाएगा तो अमेरिका भी तेरह मिनट का सम, जो जितना पैदा, मान लीजिए तेरह मिनट में मुझको हम एक साइकिल बनाए, अमेरिका तीन मिनट में एक साइकिल बनाया, तो तेरह मिनट में तो वो चार साइकिल बनाएगा ना, तो हम एक साइकिल हमसे ले या चार साइकिल दे।
चार बना लो।
ये ये थ्योरी था डॉक्टर लोहिया का।
हम्म।
फिर कहे इसको कैसे करोगे, इसको कहते थे टेक्नोलॉजिकल एक्सप्लॉइटेशन। तो तुम अपनी तकनीक को इतना विकसित करो कि अमेरिका जिस चीज को तीन मिनट में बनाता है, तुम अपनी तकनीक को विकसित करके वहां तक ले जाओ कि हम दो मिनट में पैदा करेंगे। और तब विश्व के बाजार में हम जाएंगे, जब हमारी समय कम लगेगी, कीमत कम लगेगी, गुणवत्ता अधिक होगी, तब विश्व के बाजार में हम इन पूंजीवादी और साम्यवादियों को दबा सकेंगे। अमेरिका से और साम्यवाद, साम्यवादी रूस और अमेरिका से बड़े बड़े इंजन लो, बड़े, लेकिन यहाँ उस इंजन के तकनीक से तुम छोटी मशीन बनाओ, क्योंकि टेक्नोलॉजी वही है।
हम्म। हम्म।
उसी टेक्नोलॉजी को ट्रांसफर करके तुम छोटी तकनीक में ले आ, छोटे मशीन बनाओ।
और उसी टेक्नोलॉजी से छोटे छोटे मशीन बना करके उसको विकेंद्रित करो। अब विकेंद्रित करके तुम्हारे यहाँ मानव श्रम ज़्यादा है तो मशीन, मानव श्रम, उसके इससे तुम अपने को पैदा करो। विकेंद्रित व्यवस्था, न, नई तकनीक, आधुनिक तकनीक, विकेंद्रित व्यवस्था, मानव और मशीन का मिलन, दोनों।
हम्म।
उन्होंने किताब आप पढ़िएगा तो उसमें उन्होंने लिखा है कि ये युग आने वाला है, और उन्होंने लिखा है कि भारत के सामने, उन्होंने एक जगह लिखा है कि पूंजीवाद और साम्यवाद की संस्कृति अब रुक चुकी है और वो वो अंत की ओर जा रही है। जहाँ जहाँ वो अंत की ओर जाने लगी है वहीं से भारतीय संस्कृति का उदय का काल आया है और भारतीय संस्कृति ही अब चमकने वाली है अगर हम इसको लेके चले तो।
हम्म।
तो इसी को कहते हैं पॉलिटिकल will power. उसमें उन्होंने लिखा है लिखा है कि ये तकनीक है, लेकिन इस तकनीक को इस्तेमाल कर किया जाएगा, कौन करेगा? तो यही है पॉलिटिकल will power, यही है राजशक्ति।
लेकिन इसमें जब हम डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी की बात करते हैं और उनके जो उनका जो अनुसरण करने की या कह सकते हैं जो बातें करते हैं, अनुसरण कितना करते हैं वो तो आप जानते ही हैं, लेकिन उनकी नाम पे जो राजनीति करते हैं उनके विचारों को अगर देखें, जैसे आपने कहा कि सांस्कृतिक जो हमारा सांस्कृतिक जो पुनर्जागरण की बात करते थे वो, कि वो तब होगा जब हमारे पास धन की सत्ता भी आएगी। लेकिन इन लोगों की बात करें जो उनका अनुसरण करते थे, उनके नाम पे राजनीति किया तीस साल चालीस साल, वो सांस्कृतिक पुनर्जागरण की तो उन, उनका कोई लेन देन ही नहीं था, उसकी बात ही कभी नहीं की, और जिन्होंने की उनका कट्टर विरोध भी किया।
देखिए, असली बात है कि डॉक्टर लोहिया कहते थे कि तुम किसी चीज़ को देखो तो एकांगी मत देखो, समग्रता में देखो।
हम्म।
भारत की अर्थनीति तो केवल अर्थनीति नहीं, अर्थनीति, समाजनीति, राजनीति, शिक्षा नीति, ये सबको देखो। अगर शिक्षा नीति बनाओ तो भारत की जाति नीति, भारत की अर्थनीति, भारत की प्राकृतिक भूगोल, ये सबको ध्यान में रखो।
हम्म।
मतलब सबके साथ जो भी चिंतन करो वो समग्रता में, पूर्णता में, पूर्णता में। इसीलिए उन्होंने नाम दिया था इसकी सप्त क्रांति, सात क्रांति एक साथ करो।
हम्म।
अब जिन लोगों का नाम लेते हैं ये लोग हैं कौन?
अगर ये दो है ना, मैंने कहा ना कि कालनेमी भी तो राम राम नाम रट रहा था ना, लेकिन राम का भक्त नहीं ना था।
तो ये जो आप बातें करते हैं कि जो राही है और जो राह राह है, हम राही को पकड़ लेते हैं, राह को नहीं पकड़ते।
हाँ। हाँ। या या आप यही डॉक्टर लोहिया ने हम लोगों को शिक्षा दी कि तुम राह को देखो, राही को मत देखो।
हाँ। हम्म।
अगर राह सही राह है, उस राह पर चलने वाला राही सही है, तो उस राही को मत देखो। राही के न जन्म देखो, न जात देखो, न रंग देखो, न रूप देखो, कुछ मत देखो। तुम केवल उस राही की नीति देखो, उसकी नियत देखो, नियत देखो। उन्नीस सौ सड़सठ में मैं एमएलए बना था पहली बार। बीपी मंडल मधेपुरा से, जो मंडल कमीशन के चेयरमैन थे, मधेपुरा से लोकसभा में आए थे।
हम्म।
Bihar में जातीय समीकरण में Bihar के नेताओं ने उनको मना करने के बाद भी भूपेंद्र नारायण मंडल उस समय लोहिया जी के प, प, प्रिय साथी थे, उन्होंने मना किया, लेकिन नहीं माने। बीपी मंडल को बना दिए कि यादव नेता सब है Bihar में, राम लखन सिंह यादव, दरोगा राय, फलाने चिलाने, हमें भी चाहिए, तो बना दिया।
हम्म।
डॉक्टर लोहिया नाराज हो गए। डॉक्टर लोहिया ने कहा जो जिस सदन के लिए जीत के आया है, लोकतंत्र की नैतिकता है कि वह पाँच साल तक उसी सदन का सदस्य रहे। बीच में अगर वो इस्तीफा करता है और कहीं जाता है दूसरे दूसरी जगह, तो ये लोकतंत्र का अपमान है और लोकतांत्रिक संवैधानिक मर्यादा का अपमान है। देखिए अब कहाँ कहाँ है वो खड़े।
हम्म।
अब एक कसौटी है ये, अब इस कसौटी को कौन माने, मानता है नहीं मानता है, वो अपनी बात है, अलग है। लेकिन और वो कह के नहीं बीपी मंडल को इस्तीफा करा, वो लोकसभा के लिए जीत क्या है, पाँच वर्ष लोकसभा के लोकसभा में रहे, नहीं माने,
हम्म।
वो रह गए, विवाद हुआ, पार्टी टूट गई, पार्टी टूट गई, लेकिन डॉक्टर लोहिया ने अपनी नीति के साथ समझौता नहीं किया, नहीं किया। फिर वो कहते थे कि प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री हमेशा निर्वाचित होना चाहिए, विधान परिषद या राज्यसभा का, राज्यसभा का या विधान परिषद वाला को नहीं बनना चाहिए, वो जनता का, सीधा जनता के वोट का प्रतिनिधि होना चाहिए।
हम्म। नहीं होना चाहिए।
अब इस कसौटी पर कसिए तो Bihar में के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जब से मुख्यमंत्री है वो विधान परिषद के सदस्य है, कभी चुनाव, प्रत्यक्ष चुनाव नहीं लड़े।
और जब से नीतीश Modi रहे, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री रहे तो सुशील Modi वहाँ उप मुख्यमंत्री रहे, वो भी विधान परिषद के सदस्य रहे।
हम्म।
दूसरी बात लोहिया कहते थे,
प्रधानमंत्री जो हमारे से अभी से पहले मनमोहन सिंह भी असम से राज्यसभा।
हाँ आप राज्यसभा में थे।
हम्म।
दूसरी बात वो कहते थे कि कोई भी आदमी दो बार से ज़्यादा लगातार दो बार से ज़्यादा विधान परिषद या राज्यसभा का सदस्य नहीं बने, दो बार से ज़्यादा, बस।
हम्म।
क्योंकि क्योंकि ये तो सम्मान का जगह है ना। किसी क्षेत्र में पार्टी के विशिष्ट योग्यता रखने वाले, ये भी वो कहते थे कि विशिष्ट योग्यता रखने वाले हों या समाज का वो छोटा सा वर्ग जो चुनाव के जरिए राज्यसभा या लोकसभा में नहीं आ सकता हो, वैसे वर्गों को राज विधान परिषद या राज्यसभा में लाना चाहिए।
हम्म।
दूसरी बात, और दो बार से अधिक नहीं।
हम्म।
तीसरी बात तीसरी बात कि किसी भी आदमी को ए, ए, एक साथ दो जगह से चुनाव नहीं लड़ना चाहिए।
हम्म।
उसी तरह पार्टी के भी उसमें था, हमारी पार्टी डॉक्टर लोहिया की पार्टी थी, उसमें हम लोग सिद्धांत लगाते थे, डॉक्टर लोहिया बांधे गांठ पिछड़ा पावे सौ में साठ। पिछड़ा माने केवल पिछड़ी जात नहीं, एक वर्ग वर्ग क्लास, तो उसमें पिछड़ा वर्ग जो पिछड़ी पिछ ओबीसी, ओबीसी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, धार्मिक अल्पसंख्यक में पिछड़ा, मुसलमान में जिसको Modi अभी पासमंदा कहते हैं, सो पसमंदा पिछड़ा, सिख में, ईसाई में, मुसलमान में, सब में, सब में है ये पिछड़े दलित वो।
हम्म। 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 हम्म।
और महिला, महिला माने ऑन the whole समाज के अनुसूचित जाति जनजाति के महिला से लेके ऊंची जाति के महिला तक सब ऑन the whole. ये पांच कैटेगरी हो गए। इन पांचों के लिए कहते थे संसोपा ने बांधी गांठ पिछड़ा पावे सौ में सात। इस पांचों को राजनीति में, व्यापार में और पलटन में सौ में साठ स्थान मिलना चाहिए। तो हमारे जो राष्ट्रीय समिति बनती थी समाजवादियों की लोहिया के समय में, तो सब वोट से वोट से चुने जाते थे, चुनाव होता था सम्मेलन में।
उस चुनाव में अगर इनका प्रतिनिधित्व साठ प्रतिशत नहीं रहता था तो जो ऊंची जाति के लोग चुन, चुनाव से आते थे उनकी संख्या के उनके स्थान के लिए ऊंची जाति के लोग रिजाइन कर देते थे स्वेच्छा से।
हम्म। हम्म।
और उस जगह पर उस वर्ग से लोगों को मनोनीत करके साठ प्रतिशत पूरा करवाते थे। आज जो ऊंची जाति के लोग रिजाइन करते थे उनको विशेष आमंत्रित सदस्य के रूप में रखा जाता था। तो डॉक्टर लोहिया कहते थे कि ऊंची जाति के लोगों लोग तुम्हारे पास में प्रतिभा है, तुम्हारे पास में योग्यता है, संस्कार है, तुम मार्गदर्शन का काम करो और समाज के अंदर ये पिछड़े दलित जो दबे कुचले लोग हैं इनको तुम विशेष अवसर देके ऊपर उठाने का काम करो। स्पेशल अपॉर्चुनिटी, विशेष अवसर, आरक्षण नहीं, विशेषाधिकार बनाम विशेष अवसर।
हम्म।
कि भारत के अंदर कुछ लोगों को जन्म के नाम पर, अर्थ के नाम पर, पद के नाम पर जो विशेषाधिकार था, आ कुछ लोगों को कुछ भी नहीं था, वंचित। एक है विशेषाधिकारी एक वर्ग, और एक वर्ग है वंचित। तो ये वंचित वर्ग है, ये तन से, मन से, धन से, विद्या से, बुद्धि से कमजोर है। इस कमजोर को भी सबल बनाना है तो इनको इनको दो स्पेशल अपॉर्चुनिटी, विशेष अवसर, आरक्षण नहीं, विशेष अवसर।
हम्म।
जैसे बीमार आदमी को घर परिवार में सशक्त बनाने के लिए बढ़िया भोजन दिया जाता है, परिवार के सब लोग उसको बढ़िया भोजन कराते हैं, लेकिन जब वो स्वस्थ हो जाता है तो उसके बाद भी अगर वो भोजन की मांग करे तो ये उसकी क्रूरता है।
हम्म।
उसी प्रकार वो कहते थे विशेष अवसर देके इनको ऊंचे उठाओ, और उसमें भी जो लोग सक्षम हो जाए तो उनको फिर विशेष अवसर से वंचित करके फिर जो छूटा हुआ है वहां से लाओ।
लेकिन ये तो आज भी नहीं हो रहा है।
देखिए अब तो विकृति है ना, अब तो आरक्षण है ना, विशेष अवसर थोड़े है।
हम्म। जबकि ये जो विचार आप बता रहे हैं लोहिया जी के, और आप भी इससे सहमत रहते हैं, ये अगर कोई आज बोले तो पूरा का पूरा इलेक्शन हारा जा सकता है।
हाँ, हार जाए तो हार जाए,
इतने इतने क्रांतिकारी विचार माने जाते हैं आजकल ये।
इसलिए मैं कहता हूं ना कि लोहिया का देखिए, अब फिर लोहिया का दुर्भाग्य था, मारवाड़ी थे, मारवाड़ी में भी लोहा का कारोबार करने वाले थे, खुदरा, बिरला बिरला वाले थोक व्यापारी तो नहीं थे, तो लोहा का कार्य करने वाला लोहार, मतलब मारवाड़ी, मारवाड़ी में भी ओबीसी थे, कम संख्या वाले थे।
हाँ। हम्म। हम्म।
अगर जाति के हिसाब से लोहिया भी अहीर में पैदा हुए होते, यादव में, कुर्मी में, कुशवाहा में, रेड्डी में, पटेल में,
हम्म।
या अनुसूचित जाति का जो बड़ा रविदास जिसको अभी हम कहते हैं, उनकी जाति का नाम नहीं लेंगे क्योंकि गांव में तो सब अपने जात का नाम वही लेता है।
हम्म।
कुछ लोग कहते नहीं जात का नाम मत लो। तो जो अंबेडकर जिनको महार वहाँ थे, जो इधर अपने को कहते हैं मायावती जिस काशीराम जिसमें थे, तो डॉक्टर लोहिया अगर उस जाति में होते, बहुसंख्यक दलित समाज में जाति में वाले में, या बहुसंख्यक पिछड़ा वर्ग में से, तो आज वोट की राजनीति करने वाले डॉक्टर लोहिया की भी बड़ी पूजा करते, उनकी तस्वीर लगाते, उनके सब कुछ मनाते।
हम्म। हम्म।
क्यों? कि वोट बैंक।
हम्म।
लेकिन जाति से वो क, जाति के संख्या बल के हिसाब से उनकी जाति की संख्या बल नगण्य है। तो डॉक्टर लोहिया के कम, डॉक्टर लोहिया कितने भी बड़े थे, उनकी क्या कीमत है? karpoori thakur नाई थे, उनकी क्या वोट वैल्यू है? क्या वोट वैल्यू है? कभी कभी हिंदुस्तान का इतिहास बदलता है।
हम्म।
जो गांधी आ गए, इतिहास कभी कभी बदलता है। जो नरेंद्र Modi आ गए, नरेंद्र Modi का भी caste वैल्यू क्या है? कुछ नहीं,
राष्ट्र के हिसाब से और गुजरात के हिसाब से भी कुछ नहीं है।
कुछ नहीं है।
हम्म।
जाति बल, जाति संख्या बल। लेकिन डॉक्टर लोहिया नया समाज नया मन जब लिखे थे 1960 में, युवा समाजवादी युवजन सभा के प्रशिक्षण में भाग दे रहे थे गोरखपुर यूनिवर्सिटी में या वाराणसी में, तो उसमें उन्होंने कहा था कि बेनामी संपत्तियों को जब्त करना, पूंजीपतियों को जरूरत से ज़्यादा नहीं रहने देना, खर्च पर सीमा लगाना और निजी संपत्तियों के लिए एक सीमा निर्धारित करना, अब बेनामी संपत्तियों को जब्त करना।
हम्म।
साथ में कहते हैं कि यह सब काम वही सरकार कर सकती है जिसके पास में अपार अपार जनमत प्राप्त होगा, अपार जनमत। अब नरेंद्र Modi को उसका सोचिए, नरेंद्र Modi तो कुछ इतनी बहादुरी का काम इसलिए कर रहे हैं कि संजोग से इस देश का गरीब निर्धन निर्मल पिछड़ा दलित है, उसने मान लिया है कि नरेंद्र Modi मेरा आदमी है।
हम्म।
उसको ही विश्वास है मन में कि नरेंद्र Modi कुछ भी हो लेकिन नरेंद्र Modi मेरा आदमी है, मेरा आदमी। ये विश्वास नरेंद्र Modi की का, के का, से जो उन लोगों में पैदा किया है नरेंद्र Modi ने, उनको जो इन पर विश्वास हुआ इनके काम से, इसलिए करने में सक्षम हो रहे हैं ये। नहीं, चाहे कार्यपालिका हो, चाहे विधायिका हो, चाहे न्यायपालिका हो,
हम्म।
मुझ पर कितना बड़ा भी दंड के अपराध पर मुकदमा चलाया जाए, मैं फांसी पर झूल सकता हूँ, लेकिन मैं कह सकता हूँ कार्यपालिका हो, विधायिका हो, न्यायपालिका हो, ये सभी अभी सामंतवादी मानसिकता और चरित्र से ग्रसित है। ये अभी भी गांव, गरीब, किसान, मजदूर, निर्धन, निर्बल, पिछड़े, दलित, उपेक्षित, उपहासित जो समाज का वर्ग है, इनके चिंतन में उनके लिए न कोई सम्मान का भाव है, न उनके लिए कोई प्रेम और करुणा का भाव है।
हम्म।
ये तो समझते हैं कि हम दाता है, आ वो भिखमंगा है, हम भिखमंगा को कुछ दे रहे हैं। क्यों? यह प्रशासन है, प्रशासनिक है ना सेवा। आप इस प्रशासनिक सेवा में कभी आप लोग के पास में तंत्र है, आप निकालिए कि प्रशासनिक सेवा में गांव के प्राथमिक विद्यालय से लेकर के या गांव के ग्रामीण क्षेत्र में जो विश्वविद्यालय तक, कॉलेज तक पढ़ाई करने वाले लोग हैं, चाहे किसी भी जाति के हो, उसमें से कितने लोगों का आज भारतीय प्रशासनिक सेवा में कितना प्रतिनिधित्व है?
हम्म।
सरकारी स्कूल में पढ़ने वालों का कितना प्रतिनिधित्व है? निजी स्कूल में पढ़ने वालों का कितना प्रतिनिधित्व है? न्यायपालिका में उसका क्या प्रतिनिधित्व है? जब हम लोकतंत्र है, आप प्रतियोगिता प्रतिस्पर्धा की बात करते हैं, तो फिर न्यायपालिका में न्यायपालिका में ये कॉलेजियम मनोनयन की प्रथा क्यों है? नॉमिनेशन
हम्म। खुद ही अपने आप।
नॉमिनेशन, बाप बेटा दलाल बैल के दाम बारह आना, क्यों? क्यों?
यहाँ यहाँ लोकतंत्र ही नहीं है।
इसलिए आप जब मेरे किताब को पढ़ेंगे उसमें, हाँ, अब Bharatiya Janata Party के नेशनल एग्जीक्यूटिव में भी मैं उठाया था कि हिंदुस्तान में चार तरह के लोग हैं, सुरक्षित, संरक्षित, आरक्षित और उपेक्षित।
हम्म।
आप लोग भी समझिए, युवा वर्गों को समझाइए, ये चार कैटेगरी है इस देश में, सुरक्षित, संरक्षित, आरक्षित और उपेक्षित।
हम्म।
सुरक्षित है वह पूर्ण सुरक्षित है, पूर्ण सुरक्षित, उनके पद, प्रतिष्ठा, सुख सुविधा में कभी चाहे सूरज चांद रहेगा, दुनिया पलट जाए, सत्ता बदल जाए, कुछ हो जाए, लेकिन उनके सुख सुविधा पद प्रतिष्ठा में किसी तरह की कमी नहीं होगी, वह पूर्ण सुरक्षित है, सर्वाधिकार सुरक्षित।
हम्म। हम्म।
ऐसे लोग देश में राजनीति में हैं, जिसको वंशवादी कहिए, परिवारवादी कहिए, जातवादी कहिए, जो कहिए, स्वार्थवादी कहिए, गरीब का खून चूसने वाला कहिए, मेरी भाषा में, समाजवादी भाषा में।
ये ये सुरक्षित, ये ये पार्ट जब बनेंगे सरकार में तो मंत्री बन जाएंगे, प्रधानमंत्री बन जाएंगे, नहीं अपोजिशन में रहेंगे तो अपने दल के पदाधिकारी बनेंगे, संचालक पटवारी, लोकसभा में विधानसभा में कमेटियों के चेयरमैन बन जाएंगे।
संरक्षित। हम्म।
माने बिना सुख सुविधा के ये जिंदा रह ही नहीं सकते हैं जनता के कोष पर। अब इसका विश्लेषण करिए, मिल जाएगा आपको।
हम्म।
एक वर्ग बन गया, वर्ग बन गया, और एक है संरक्षित, उनके द्वारा संरक्षित। ऐसे जो लोग हैं सुरक्षित, उनके द्वारा संरक्षित,
इकोसिस्टम।
चाहे वो प्रशासन में हो, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में हो, चाहे व्यापार के क्षेत्र में हो, संरक्षित।
हम्म।
जिनको जिनको कभी-कभी लोग कड़ी भाषा में कहते हैं सत्ता के दलाल, संरक्षित उनके द्वारा, जो अनुग्रह, अनुदान, अनुकंपा, ये तीन पर पलने वाले, वो चाहे वो शिक्षा क्षेत्र हो, प्रशासन, सभी जगह।
हम्म।
तो हो गया सुरक्षित, संरक्षित, आरक्षित।
संरक्षित।
तो जिनको आरक्षण मिला हुआ है उनको तो देना ही है, इसको दीजिए कि उसको दीजिए। और आरक्षित में भी, आरक्षित में भी जिसमें तेजस्विता है, योग्यता है, विद्वता है, क्षमता है, प्रतिभा है, संघर्षशीलता है, और जिसके चेहरे पर चमक है, उसको छांट के आरक्षित में भी अपना संरक्षित,
हम्म। हम्म। <laughs> हम्म।
संरक्षित कोटा पूरा करने वाला,
हम्म।
कोटा दिखाने वाला, कठपुतली, सर्कस का शेर, सर्कस, सर्कस का बाहर शेर।
आरक्षित में भी तो कितने उपेक्षित।
फिर एक है जो उपेक्षित, उपेक्षित वो उसमें चाहे कितनी योग्यता हो, विद्वता हो, प्रतिभा हो, संघर्षशीलता हो, कितनी भी कुछ हो, लेकिन चूंकि ये, ये तीन कैटेगरी से में नहीं आ रहा है, इसलिए वो उपेक्षित है।
हम्म।
और जो उपेक्षित होते जाता है वो हताश होता है, निराश होता है, फिर हताश होता है, और फिर वो कहीं कुछ न कुछ रास्ता खोज ले, खोजता है, भटक जाता है, भटक जाता है।
जिसको दिन दिन दिनकर जी ने लिखा है बड़े अच्छे शब्दों में, पूजनीय को पूज्य मानने में जो बाधा क्रम है, यही मनुज का अहंकार है, यही मनुज का भ्रम है।
आप दिनकर जी से मिले थे कभी?
नहीं नहीं अवसर नहीं मिला, लेकिन मैं उनको पढ़ा, उनके संस्कृति के चार अध्याय हैं, वो तो मैं सबको कहता हूँ कि पढ़ो, उसका प्रस्तावना संजोग से पंडित जवाहरलाल लिखे हुए हैं, और दिनकर ने जो उसमें लिखा है इतिहास इस्लाम का और साम्यवाद का, ये सब का, कि कैसे कैसे उन्होंने घालमेल किया है, और उन इतिहास ताराचंद का, रोमिला थापर, सब के बारे में उन्होंने कैसे कैसे लिखा है, उदाहरण दिया है, तो देख लीजिए आप।
मिलने नहीं मिलने का? हाँ हाँ। हाँ। हम्म।
अब समाज को क्या चाहिए? तो मैंने कहा कि समरस, समतल, समतल। नरेंद्र Modi लाल किला से बोलते हैं, भारत के प्रधानमंत्री, या बोलते बीच में रुक जाते हैं, लोग कहते हैं एक एक व्याख्याकार यूट्यूब पर कहा अब क्यों रुक गए सो तो वो जाने, कुछ कहना चाहते थे जो नहीं, वो भावुक हो गए, वो गला उनका रूध गया।
<laughs> हाँ।
आप पढ़िए ना यूट्यूब पर महिलाओं के बारे में कितने कितने अश्लील से अश्लील वो यूट्यूब पर और इस इस पर लिखे जाते हैं, कितने कितने।
आम चाल की भाषा में भी इस्तेमाल होता है।
महिला है, हम उनके राजनीतिक तौर पर विरोध करेंगे। आखिर जिन महिलाओं के बारे में वो लिखने वाले लिखते हैं, बड़े बड़े अपने को विद्वान कहते हैं, कबलीती का दावा देते हैं, लेकिन आखिर वो महिला भी तो किसी की बहन है, किसी की बेटी है, किसी की माँ है, किसी की पत्नी है, है कि नहीं है?
हम्म।
क्यों भूल जाते हैं, क्यों भूल जाते हैं?
हम्म।
और ये जो पिछड़े दलित के नाम पर जो नेता बने हैं, महाराजा और महारानी सब, ये कभी अपने समाज के उन गरीबों को सिखाते हैं कि पिछड़े दलित सबसे ज़्यादा, ये बचपन से उनका जो माँ है वो अपनी बेटी को ऐसी गाली देती है कि इसका कोई ठिकाना नहीं। अब बाप है अपने बेटे को माँ बहन लेकर के गा, गाली देते रहता है। तो उसके, मेरा एक घर पर है, गरीब है, मेरे चचेरा भाई का बेटा है, बीस पच्चीस साल से उसको पाल के रखा हूँ, मेरी खेती देखता है, रोज़ देखते हो, वो भी कभी कभी बोलेगा तो ऐसे ही बोल देगा, तो उसको डांटते हैं, तुम नहीं समझता है कि तुम किस किसके यहाँ काम करते हो, तुम ऐसे क्यों अश्लील बोलते हो?
हम्म।
क्योंकि ये वो करे तो करे, लेकिन जो ब-, हम क्या करते हैं,
ये शायद यही तो अंतर है कि जो नेता है और जो जननायक जो आपने बताया उससे पहले अंतर, कि जो आप लोगों को ये सिर्फ ये नहीं है कि उनको क्या चाहिए उसके हिसाब से बोल दिया, उनको एक दिशा देने का भी काम करना है।
ये किसकी जिम्मेवारी है? पिछड़े और दलित समाज के जो नेता हुए,
हम्म।
जिन्होंने उनके भावनात्मक शोषण किया, मानसिक शोषण किया, psychological and emotional, emotional exploitation किया,
हम्म।
जाति के नाम पर वोट लिया, राज बनाया, ये अपराधी हैं कि नहीं है? इनका काम क्या था कि तुम अपने समाज को शिक्षित करो, प्रशिक्षित करो, योग्य बनाओ, प्रतिस्पर्धा के लायक बनाओ। लोकतंत्र है, प्रतिस्पर्धा का युग है।
हम्म।
तुम उनको समझाओ कि वो अपने बच्चे को शिक्षित करे, योग्य बनावे, प्रतिभाशाली बनावे, जो अपने प्रति, प्रतिस्पर्धा में वो निकल सके, आगे ले सके। गरीबी में पले लेकिन एपीजे अब्दुल कलाम बन जाए, गरीबी में पले लेकिन नरेंद्र Modi बन जाए, गरीबी में पले karpoori thakur बन जाए, गरीबी में पले Bihar का भोला पासवान शास्त्री बन जाए, गरीबी में पले कामराज नाडर बन जाए, गरीबी में पले चरण सिंह बन जाए।
हम्म।
Bihar उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री राम नरेश Yadav हुआ था। मुलायम सिंह Yadav क्या थे? अब न सब ना बन, बना लिए, लेकिन जब प्रारंभ कहाँ से किए थे?
हम्म।
अति साधारण में से, एक स्कूल के टीचर में से आए, साधारण किसान में से, कहाँ से प्रारंभ किए थे? समाज को बनाना, समाज को शिक्षित करना, समाज को अनुशासित करना, समाज को मर्यादित करना, समाज को एक राह दिखाना, समाज के लिए एक लक्ष्य निर्धारित करना और फिर उस समाज को साथ लेकर के मंजिल तक जाना, अपने ही जाति के लोगों को सब बना करके उनकी ताकत से राजसत्ता पर जाना। लोहिया कहते थे कि ये, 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 ये करने में कोई हर्जा नहीं है, लेकिन राजसत्ता हाथ मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री बनने के बाद अगर Hukmdev Narayan Yadav कहे कि मैं Yadav वंश में जन्म लिया हूं इसीलिए सब मुझको हटाना चाहता है, तो डॉक्टर लोहिया ने कहा यह अपराधी है।
हम्म।
तुम जात का साथ लेके मंजिल तक जा सकते हो, लेकिन मंजिल पर जाने के बाद तुम केवल जात का नहीं हो, तुम संपूर्ण राष्ट्र का हो।
तुमको अपना राष्ट्रीय चरित्र बनाना पड़ेगा।
बिल्कुल।
पिछड़े और दलित के सभी को कहते थे कि तुम जलन से मुक्त रहो, जलन से मुक्त रहो। भाषा में जलन और कर्म में चापलूसी, व्यवहार में चापलूसी और भाषा में जलन।
हम्म।
नहीं नहीं, भाषा में तेजस्विता, भाषा में तेजस्विता और कर्म में कठोरता।
Hukmdev Ji, इसमें जब पहले अगर शुरू करें हम शुरुआत से, तो आपकी पहली राजनीतिक मेमोरी क्या है?
बस।
क्योंकि आप शायद शायद 11-12 साल के होंगे जब देश आज़ाद हुआ था।
हम मैं बारह ग्यारह बारह साल का, उन्नीस सौ उनचालीस में मेरा जन्म है ना।
हाँ, 7-8 साल की थी।
हाँ, अगस्त क्रांति बयालीस में तो मैं तीन साल का था।
हाँ। हाँ।
मेरी माँ गोद में लेके मामा के यहाँ ले गई थी।
हम्म।
सन सैतालीस में हुआ तो जोड़िए सात आठ साल का था।
तो पहली राजनीतिक जो याद
पहली राजनीति मैं जब कॉलेज में गया ना, पच, मैं पचपन में मैट्रिक पास किया तो कॉलेज में गया।
हाँ। हम्म।
पचास में मैं हाई स्कूल में पढ़ने गया। कोई ठिकाना नहीं कहाँ जाए। मेरे पिताजी भी साधारण किसान थे, स्वतंत्रता सेनानी थे, लेकिन बहुत साधारण किसान थे। तो शहर में जाके उनके रिश्ते में एक चचेरी बहन थी, पाँव के लंगड़ी सत्यबिया नाम था, गरीब थी।
हम्म।
उनके पति थे वो, वहाँ उन उस उसी के यहाँ कहे कि रह के पढ़ो। मैं या मेरे चचेरा भाई मुझसे बड़े थे, रामजी यादव, अब वो जिंदा है, मुझसे पाँच साल बड़े हैं, उनको वही मेरे साथ वाले जिंदा है। तो उनके यहाँ जा कर के हम पढ़ने लगे। वो एक झोपड़ी, एक उसमें गाय, एक भैंस, एक गाय, एक बैल, एक बकरी, और इधर एक चौकी, उस चौकी पर हम दोनों सोते थे।
हम्म।
और घर से चावल दाल अपने सर पर लेके आते थे, या कोई आदमी से भेज देते थे माँ बाप, वो, वो अपने घर में सब परिवार के साथ बना देते थे। एक, एक उनको बेटा था रामचंद्र, और बेटी महा थी, और वो अपने गुलाई यादव थे। और उन्हीं के यहाँ मैं सितबिया थी, मेरी फुफ्फू लगती थी, अपने बेटे के जैसे पालती थी, रह के पढ़ा। कभी उनके गाय बैल भी चरा के ले आ देते थे, नहीं कुछ रहे तो।
हम्म।
रात में कभी उनके खेत पर भी जाके सो जाते थे उनके बेटा के साथ पहरा में।
तो ऐसे करके मैट्रिक पास किए, कॉलेज में जाके एडमिशन लिए। वहाँ समाजवादी युवजन सभा के करने वाले एक इंद्रकांत झा थे ठेंगा के, उनको Socialist Party के नेताओं से परिचय था।
हम्म।
वो मेरे उस क्या कहते हैं वो जो था लॉज, उस लॉज में आते थे। हम सात आठ विद्यार्थी थे, हेम बाबू थे मास्टर उनके यहाँ। तो वहीं एक प्रभु नारायण झा उनके गांव के पढ़ते थे, गरीब थे, हाँ, लेकिन वो बैंक के मैनेजर बने बाद में। तो इंद्रकांत झा आते थे, उनसे संपर्क संबंध होते होते मैं समाजवादी युवजन सभा से कॉलेज में जुड़ गया। उधर समाजवादी युवजन सभा के काम में जाता था, इधर क्या कहते हैं सवेरे शाम जब मौका लगे तो संघ के शाखा में भी जाता था। दोनों काम, संघ के शाखा में भी जाना, संघ के कार्यक्रम में भी जाना, समाजवादी काम में भी जाना, दोनों। लोहिया जी गए थे मरवाड़ी कॉलेज में, छप्पन संतावन की बात है। तो उनका भाषण देवी दत्त पोद्दार थे प्रोफेसर, सबको कहे, मुझे भी कहे, तो गए। एक स्कूल के हॉल में कोई तीस चालीस लोग थे, उसी में लोहिया जी एक डेढ़ घंटा तक व्याख्यान दिए। तब मैं भी बैठ कर के सुना। तो सुनने के बाद मुझे अपने लगा
हम्म।
कि संघ वाले जो है ना अपने ढंग से कहते हैं और लोहिया जी अपने ढंग से कहते हैं। अब मुझको तो लगता है कि उनके रास्ता इनके रास्ता में कोई भिन्नता है ही नहीं,
हम्म।
कोई भिन्नता नहीं है।
ये आपको उसी समय लगता था?
हाँ,
ये बात तो एक ही कर रहे हैं।
अब तरीका अलग है।
हम्म।
आपको फिर कहूँगा कि डॉक्टर लोहिया लोकसभा में बोले थे भारतीय इतिहास की आलोचना पर, पढ़ना चाहिए आप लोगों को। यूनेस्को ने एक मानव इतिहास जो है कि कोई इतिहास लिखा था, उसमें और देश के मेंबर सब थे, उसमें डॉक्टर राधाकृष्णन भारत के प्रतिनिधि थे। उसमें कोई विषय था ऐसा जिसमें उन्होंने लिखा था कि कविता का उद्गम चीन से हुआ।
हम्म।
तो जो रूस का प्रतिनिधि विद्वान था उसने विरोध किया। तो डॉक्टर लोहिया लोकसभा में बोले कि उसका पॉलिटिकल कारण था। लेकिन जब डॉक्टर लोहिया कहते हैं कि जब हम भारत में मानते हैं कि सबसे विश्व का इस विश्व संसार विश्व में सबसे प्राचीन ग्रंथ ऋग्वेद है और ऋग्वेद की ऋचा काव्य है, तो फिर जब लिखा गया कि चीन कविता का उद्गम स्थान चीन से है, तो फिर भारत के प्रधानमंत्री, भारत के सदस्य रहते हुए सर्वपल्ली डॉक्टर राधाकृष्णन ने विरोध नहीं किया, ये चिंता का कारण है।
हम्म। हम्म।
कि हम इसको कैसे बर्दाश्त कर गए।
बिल्कुल।
तब उस पर आगे लिखते हुए उन्होंने लिखा है कि समन्वय दो प्रकार के होते हैं, एक दास भाव का समन्वय है, एक स्वामी भाव का समन्वय है। और वो उन्होंने लिखा है कि पिछले हजार पंद्रह सौ वर्षों में भारत ने दास भाव के समन्वय को के स्वीकार किया है, स्वामी स्वामी भाव के समन्वय को कभी स्वीकार नहीं किया है। कहने की दिशा अलग है ना।
हम्म।
फिर उन्होंने लिखा है इतिहास में ताराचंद है, रोमिला थापर है, ऐसे इतिहासकारों ने भारत के इतिहास की गलत व्याख्या की है। और इतिहास का पुनर्लेखन एक लेख है उनका, जिस व्याख्यान है उस पर उन्होंने लिखा है, उन्होंने कहा, उस समय कहा था क्या ऐसे गंदे इतिहास को भारत सरकार तत्काल पढ़ाना बंद क्यों नहीं करती है?
हम्म।
इतिहास के विशेषज्ञों के द्वारा भारत के नए इतिहास को लिखा लिखा जाना चाहिए, क्योंकि जो इतिहास पढ़ाया जा रहा है वो हमारे राष्ट्र के अनुकूल नहीं है।
हम्म।
पचपन छप्पन में, पचपन छप्पन में अब हम अब
आज भी वही बात कर रहे हैं हम।
आज भी वही कर रहे हैं ना। तो इतिहास की दृष्टि दृष्टि
हम्म।
उस समय उन्होंने कब बोला था, तब उन्होंने कहा था, जो अभी माननीय संघ प्रमुख एक दिन व्याख्यान में दे दिए हैं, तो उन्होंने कहा था कि आखिर ये भारत के मुसलमान हैं, सभी भूतपूर्व हिंदू तो ही हैं, इनके पूर्वज इनके पूर्वज हमारे पूर्वज तो एक ही थे।
हम्म।
समाजवादी लोहिया का है लोकसभा में, कैसस कले बहुत विश्व का मुक्केबाज था, वो इस्लाम को कबूल कर लिया।
हम्म।
डॉक्टर लोहिया बोले हैं कि अध्यक्ष महोदय, दुनिया का सबसे बड़ा मुक्केबाज कैसस कले ने इस, इस्लाम धर्म को स्वीकार कर लिया है।
हम्म।
लोग कहेंगे कि इससे हमको क्या मतलब है, लेकिन मैं कहूँगा कि मेरा मतलब है
हम्म।
कि आखिर दुनिया के लोग इस्लाम धर्म को कबूल करते हैं, ईसाई ईसाई बनते हैं, इस्लाम को कबूल करते हैं, लेकिन दुनिया में कोई हिंदू क्यों नहीं बनता है? डॉक्टर लोहिया बोल रहे हैं कि आखिर कोई हिंदू क्यों नहीं बनता है? इसका जवाब कौन देगा? कोई नहीं देंगे, लेकिन मैं जवाब देना चाहता हूं अध्यक्ष महोदय, कोई इसलिए नहीं बनता कि हम आपस में टूटे हैं और बटे हैं। अर्थात जिस दिन हम जो ये टूटे हुए हैं और बटे हुए हैं, जिस दिन हम एक हो जाएंगे उस दिन संपूर्ण विश्व अपने आप इस Hindutva को स्वीकार कर लेगा।
अगर ये भाषण और ये सब जो लिखा है आ, मन, राम मनोहर लोहिया जी ने, अगर ये आज कोई लेफ्ट का या ये जो बुद्धिजीवी हैं ये कहेंगे तो उसको संघी घोषित कर सकते हैं।
उस समय करते थे।
अच्छा।
उन्होंने जो समाजवादी आंदोलन का इतिहास लिखा है उन्नीस सौ इकसठ में, तीन दिन का व्याख्यान था, पढ़िए।
हाँ।
उसमें उस उसमें ये वामपंथियों के लिए क्या लिखा है?
हम्म।
गद्दार जो आप कहते हैं, डॉक्टर लोहिया ने लिखा है कि जो वैचारिक और सैद्धांतिक विदेशी विदेशी वाम विदेशी विचारधारा का जो हिंदुस्तान में प्रचार करते हैं और सैद्धांतिक और वैचारिक रूप से अपने विचार के द्वारा वो देश के विरुद्ध काम करते हैं, वो वैचारिक गद्दार हैं।
हम्म।
दो तरह के गद्दार होते हैं, एक है सैद्धांतिक गद्दार, एक है रुपए पैसे के लेके गद्दारी करने वाले। तो उन्होंने कहा रुपए पैसे लेके जो गद्दारी करने वाले तो होते हैं वो कहीं ना कहीं सरकार के खुफिया के द्वारा पकड़ भी लिए जाते हैं, लेकिन ये वैचारिक और सैद्धांतिक गद्दारी करने वाले देश में पकड़े नहीं जाते।
हम्म।
और तब उन्होंने लिखा है कि देश का दुर्भाग्य तब होता है जब इनको जनता का समर्थन मिल जाता है, और जब ऐसे गद्दारों को जनता का समर्थन मिल जाता है तो वह देश के लिए और भी घातक हो जाता है।
हम्म। मजबूत।
वो हम इकसठ में उनका उसी व्याख्यान में उन्होंने कहा है कि तो वामपंथी गांधी को, ये सुभाष को कहता था ब्रिटिश साम्राज्यवाद का कुत्ता है, गांधी को कहता था ये अंग्रेज का दलाल है।
हम्म। उस समय जब आप ये सब विचार सुन रहे थे और आप संघ से भी जुड़े हुए थे, आप समाजवाद आंदोलन से भी जुड़े हुए थे, और उस समय 1967 में जब आप राजनीति में पहली बार विधायक बनकर आए बिहार असेंबली में, तो उस समय आपको क्या लगता है कि सामाजिक, जो आपने लिखा है कि 1967 में सामाजिक आंदोलन जो हुआ जिसकी वजह से बहुत सारे नेता निकल के आए, 1977 का जो आंदोलन था इमरजेंसी के बाद का, वो एक राजनीतिक आंदोलन कहा जा सकता है। तो इस सामाजिक और राजनीतिक आंदोलन और उसके बाद भी 30 साल 40 साल हो गए अब, तो बिहार में, बिहार की अगर बात करें तो बिहार में इन आंदोलनों की वजह से जो नेता निकल के आए उनकी वजह से या पूरी राजनीति में आपने कितना बदलाव होते देखा है?
बहुत, क्योंकि जो वो निकल के आए थे वो कहीं ना कहीं स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़े हुए थे, कहीं ना कहीं स्वतंत्रता के आंदोलन के गर्भ से निकल के आए थे, चाहे जयप्रकाश हो, लोहिया हो, आचार्य नरेंद्र देव हो, karpoori thakur हो, सूरज नारायण सिंह हो, हमारे जो वहाँ के देवनारायण गुरमेता हो, वो चाहे अक्षयवट राय हो, भूपेन्द्र नारायण मंडल हो, जो, जो हमारे उस समय बिहार के नेता थे, ये सब आज़ादी स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी थे।
हम्म।
सेनानी थे। तो उन पर उसका प्रभाव था
हम्म।
प्रभाव था। और जब वो हटे तो उसके बाद जब ये लालू का युग प्रारंभ हुआ
हम्म।
उसी धारा में से, तो लालू का युग है न वो स्वतंत्रता स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ाव है, न समाजवादी आंदोलन से जुड़ाव है।
हम्म।
बारह अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ को डॉक्टर लोहिया का देहांत हो गया और फरवरी में दीनदयाल उपाध्याय जी की हत्या हो गई। अक्टूबर में उनका को थोड़े थोड़े दो चार पाँच महीना के अंतराल में। तो जो गैर कांग्रेसवाद को की विचारधारा को लेके सड़सठ में दिशा दिए थे, तो उस दोनों जो कप्तान थे, नायक थे दो विचारधारा के, वो तो चले गए।
हम्म।
अगर दोनों जिंदा रहते तो कब न कब ये सम लोहिया और दीनदयाल एक प्लेटफॉर्म पर आ जाते,
हम्म।
क्योंकि डॉक्टर लोहिया चौंसठ में जो ऐसे ये parliament में बोले हैं, केरल में जब राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था उस समय बोलते हैं, तो आप उसको आज के संदर्भ में जरा समझिए, व्याख्या समझिए। उन्होंने कहा था, अध्यक्ष महोदय, चाहे ये स्वतंत्र हो, जनसंघ हो या कोई हो, प्रजा समाजवादी हो या मैं हूँ, हम में से किसी में अकेले इतनी ताकत नहीं है कि इसको समाप्त कर दे, इनको कांग्रेस को, इनको समाप्त करे।
हम्म।
इनको समाप्त करने के लिए एक ही दल चाहिए जिसमें आर्थिक क्रांतिकारिता और राष्ट्रीयता दोनों समभाव से हो। आर्थिक क्रांतिकारिता और राष्ट्रीयता दोनों समभाव से हो। और तब उन्होंने कहा कि ऐसा दल कभी बनेगा या नहीं बनेगा मुझे पता नहीं, लेकिन मैं इतना कह सकता हूं कि किसी न किसी कृष्ण का जन्म हो चुका है। अब उन्नीस सौ चौंसठ और उन्नीस सौ चौंसठ में जनसंघ और उन्नीस सौ चौंसठ में नरेंद्र Modi, आप आप रखिए सामने, और डॉक्टर लोहिया लोकसभा में कि कहीं न कहीं किस कृष्ण का जन्म हो चुका है, जो एक न एक दिन इस कंस की छाती पर बैठ के इनका सर तोड़ेगा और इनके कलेजे की हड्डी को तोड़ेगा। लेकिन वही तोड़ेगा जिसमें आर्थिक क्रांतिकारिता और राष्ट्रीयता दोनों समान भाव से होगा। केवल राष्ट्रीयता नहीं, रोटी रोटी और राष्ट्रीयता, रोटी और संस्कृति। हाँ साहब, संस्कृति के कारण रोटी में स्वाद मिलता है और रोटी के कारण संस्कृति को ताकत मिलती है।
आर्थिक भी और सांस्कृतिक दोनों ही तरह की स्वतंत्रता उसमें चाहिए।
हाँ हाँ आर्थिक क्रांतिकारिता और राष्ट्रीयता।
नागरिकता के ऊपर उन्होंने लिखा है तो डॉक्टर लोहिया ने लिखा है कि जन्म के आधार पर नागरिकता तो सहज भाव से प्राप्त होता है, ये विश्व में लोगों को प्राप्त है, लेकिन लेकिन इसके अतिरिक्त नियत और राष्ट्रीय संस्कृति के प्रति श्रद्धा भी महत्वपूर्ण है।
हम्म। हम्म।
हम जन्म से नागरिक हो गए, इसका मतलब हम, हमको अधिकार नहीं मिल गया पूरा। हमारी नियत और राष्ट्रीय संस्कृति के प्रति श्रद्धा, अब ये दो कसौटी पर, ये दो कसौटी होनी चाहिए कि हम हम जन्म से नागरिकता मिल गई है, लेकिन मेरी नीयत खराब हो, हम राष्ट्रद्रोही शक्तियों से मिले हुए हों, हम राष्ट्र के विघटनवादी शक्ति से मिले हुए हों, हम राष्ट्र के में अराजकता फैलाने वाले से मिले हुए हों,
हम्म।
तो हमारी नीयत जब खराब खराब है तो हमको इस देश के नागरिक रहने का क्या अधिकार है? और हमारी राष्ट्रीय संस्कृति, राष्ट्रीय संस्कृति माने यह धर्म नहीं, राष्ट्रीय संस्कृति जो हमारी सनातन प्रवाह है संस्कृति का, संस्कृति संस्कृति हमारा खान पान, रहन सहन, भाषा भूषा, लोक भाषा, लोकभूषा, लोक भोजन, लोक भवन, लोक कला, लोक संस्कृति, लोकाचार, लोक विचार। तो जब तक जब तक ये जाति रूपी, जब तक ये जाति रूपी हिंदू हिंदू में जब तक ये जाति है, तब तक संतरे के जैसे ऊपर से एक छिलका में तो दिखाई पड़ता है, लेकिन छिलका हटते हुए फांक फांक अलग है। जब तक वो सभी फांक मिल करके एक नहीं बन जाएगा, जब तक ये जातियां मिटेगी नहीं, तब तक Hindutva का वो विशाल विराट रूप प्रकट हो ही नहीं सकता है, चाहे जितने मूड़ी पटक ले कोई,
हम्म।
जितने सर पटक ले, नींबू और दूध को मिला करके कभी वो माप तो माप कर ही नहीं सकते हैं।
तो ये जो विराट रूप कभी-कभी जो दिखा, जैसे आ, कमंडल जो मंडल को काटने के लिए जिसने हुआ उन्नीस सौ बानवे में जो जन, राम जन्मभूमि मूवमेंट चला उसमें, और आज के समय में जब नरेंद्र Modi प्रधानमंत्री बने उसके बाद कुछ लगता है कि उस समय जब कोई जाति की बात नहीं होती है, जब सब सिर्फ Hindutva की बात होती है, तब सा, साथ आते हैं। लेकिन साठ साल पहले और आज के समय में कुछ कुछ कम हुआ है जातिवाद?
कुछ नहीं,
कोई बदलाव नहीं देखते आप?
कुछ नहीं, बल्कि और जातीय कट्टरता बढ़ी है,
अच्छा।
क्योंकि जात का राजनीतिकरण हुआ है।
हम्म।
कैसे कम हुआ? उत्तर प्रदेश में एक अप, अपराधी ब्राह्मण का घर तोड़ा गया, पुलिस को मार दिया, तोड़ा गया, तो कई ब्राह्मणों का सम्मेलन हुआ कि ये Bharatiya Janata Party ब्राह्मण विरोधी है। एक अपराधी मुसलमान को पकड़ा जाता है राष्ट्र विरोधी को, तो सारे मुसलमान इकट्ठा हो जाते हैं। एक किसी अपराधी को, Yadav को पकड़ा जाता है तो जात के नाम पर Yadav की जमात खड़ी हो जाती है, राजपूत की जमात खड़ी हो जाती है। तो सभी जाति के लोग अपने जात के अपराधी को, राष्ट्रद्रोही को, समाज विरोधी को अगर सब पूजा करने लगेंगे, इसमें कौन कौन बाकी कौन है?
लेकिन ये एक राजनीति की बात हुई, वो आपकी बात बिल्कुल सही है। अभी जो आ, ये नोएडा में जो हुआ था उसमें भी वो सब त्यागी समाज के लोग इकट्ठा हो गए थे।
हाँ।
लेकिन मैं जैसे लोगों की बात कर रहा हूँ, समाज के स्तर पर आपस में जो कटुता है या जो दूरियां हैं, वो कुछ ना कुछ जो नई पीढ़ियां आ रही हैं उनके अब जा देखते हैं कि अंतर्जातीय विवाह भी बहुत बढ़ गए हैं, उससे भी थोड़ा फ़र्क पड़ेगा। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे परिवर्तन समाज के स्तर पर आ रहा है। बट वो राजनीति में जाने के बाद फिर वही थोड़ा जो विषमता है वो आई जाती है।
देखिए <laughs> दोनों बात है, अंतर्जातीय विवाह बढ़ रहे हैं, अंतर्जातीय विवाह के कारण हत्याएं भी होती हैं, लड़के और लड़कियों को मारा भी जा रहा है, है ना?
हम्म।
तो ये जो थोड़े से एक है अपवाद, नमूना, और एक है सामान्य।
हम्म। लेकिन शहरों में जाने जैसे लोग रहते हैं तो उसमें थोड़ा सा कम हो गया है।
ना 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 ना, आप बताता हूं मैं, कोई ब्राह्मण है, एमएलए है, अनुसूचित जाति, जनजाति, मुसलमान, पिछड़ा वर्ग, जो भी एमएलए हुए, मंत्री हुए, आए उनके यहाँ, उन सब लोगों को विशेष रूप से एक जगह बैठाते हैं और उन सबको भोजन कराते हैं, कराते हैं ना, तो सब तो बैठ के खा लिए।
नहीं।
लेकिन उसी के यहाँ जब सामान्य भोज होता है, जहाँ उनके जात के गांव के लोग खाते हैं, उस पंगति में क्या उस गांव के दलित, पिछड़े और ब्राह्मण एक साथ बैठ के भोजन करा पाते हैं? वो नहीं, नहीं।
नहीं। दूसरी दृष्टि से देखिए
हम्म।
कि जो संपन्न लोग हैं, संपन्न तो संपन्न पिछड़े दलित के के साथ, संपन्न पिछड़े दलित के साथ या संपन्न वर्ग, नौकरशाही हो या राजनीति हो, न्यायपालिका हो, वो सब एक साथ बैठ करके तो खा लेते हैं, है ना, एक साथ। लेकिन वही व्यक्ति अपने ही जात के गरीब को कैसे खिलाता है?
तो जो आपने एक लेख में लिखा था कि जो पिछड़ों में द्विज बन गए हैं और द्विजों में पिछड़े बन गए।
हाँ, ये ये जिसे को मैंने कहा ना आपको शुरू में, inner contradiction and inner conflict, इसको जब तक आप मिटाएंगे नहीं तब तक वो कैसे होगा?
hmm.
एक तरफ गरीबी भी है, गरीबी का भेद अपनी जगह सही है, और एक तरफ ये जन्म का भेद ये भी अपनी जगह सही है, और नर और नारी का भेद अपनी जगह ये भी सही है, अपनी जगह ये भी सही है। हम नारी को स्वतंत्र करना कर, हम नारी स्वतंत्रता की बात भी करते हैं, लेकिन नारी नारी को नारी को कट, ना, नाच पूर्ण स्वतंत्रता के साथ नाचने भी देना चाहते हैं, लेकिन कठपुतली की डोर अपने हाथ में भी रखना चाहते हैं।
हम्म।
एक स्वतंत्र नृत्य है, एक कठपुतली का नृत्य है, फर्क है ना।
Hukmdev Ji, जो पहला मैं ये पूछना चाहूँगा कि आप जब राजनीति में आए सड़सठ में, सतहत्तर में, तो आपका पहला भेंट जो भारत के प्रधानमंत्री से जो आप मतलब आत्मीय भेंट हुई या वो आपको जानते थे, वो कौन प्रधानमंत्री थे?
बस अब पहला प्रधानमंत्री जिनसे भेंट हुई मोरारजी भाई हुए सतहत्तर में।
अच्छा अच्छा।
उसके बाद सब मिले।
हाँ।
वहाँ से मोरारजी भाई के बाद जितने प्रधानमंत्री बने, मैं सभी प्रधानमंत्री से मिला।
हाँ।
हाँ,
लेकिन सबसे ज़्यादा अच्छे संबंध किन के साथ थे?
सबसे अच्छे ज़्यादा संबंध चरण सिंह के साथ रहे, थोड़े ही दिन के लिए हुए, या चंद्रशेखर हुए, उनसे अच्छा संबंध रहे।
हम्म। हम्म।
फिर अटल जी हुए तो उनसे उनसे बहुत निकट से संबंध रहा।
हम्म।
फिर नरेंद्र Modi तो है ही।
हम्म।
हाँ,
तो चरण सिंह से अगर शुरुआत करें तो उनके बारे में आ, क्या ऐसा ऐसी बात है जो जनता को नहीं पता है, जो आपको, जो करीबी उनके लोग थे, क्योंकि उनके भी व्यथा थी। जैसे एक मैं लेख पढ़ रहा था सुब्रमण्यम स्वामी जी का, उसमें उन्होंने लिखा था कि उनको एक बहुत खेद था कि मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ, इतने पुस्तक लिखता हूँ, अपने आप को बुद्धिजीवी समझता हूँ, लेकिन जो लोग हैं वो मेरे को अभी भी गांव का गवार ही समझते हैं।
हाँ, ठीक बात, मैंने कहा ना पहले
हम्म।
कि चरण सिंह जब मरे थे तो हिंदुस्तान अखबार के हेडलाइन छपा था कि जाट मरा तब जानियो जब चौदहवीं हो जाए।
हम्म।
तो मैंने parliament में बोला था कि हाँ राज्यसभा में कि भाई ये लिखा है कि जाट मरा तब जानियो जब चौदहवीं हो जाए, तो क्या कोई ब्राह्मण या राजपूत मरता है नेता तो ऐसा लिखा जाता है क्या?
हम्म।
चरण सिंह विद्वान थे, चरित्रवान थे, ईमानदार थे, गांधीवादी थे, निष्कलंक थे, लेकिन फिर भी समाज का एक जातिवादी मानसिकता वाले उनको जाट मानते थे कि चरण सिंह जाट के नेता हैं।
क्या ऐसा था?
और बोला जाता था।
हम्म।
जगजीवन राम इतने बड़े नेता थे, लेकिन वो हरिजन के नेता थे। डॉक्टर अंबेडकर इतने महान हुए, लोहिया ने लिखा है कि डॉक्टर अंबेडकर अगर संपूर्ण राष्ट्र के नेता बनना चाहते तो गांधी के बाद आज़ाद भारत में उनसे बड़ा नेता कोई नहीं होता। इतने बड़े थे, लेकिन वो दलित के नेता बना दिए गए, बना के दिए गए नहीं।
बिल्कुल।
सरदार पटेल इतने महान थे, लेकिन वो एक पटेल के नेता और किसान के नेता बना दिए गए कि नहीं?
हम्म।
karpoori thakur इतने महान थे, एक पिछड़े वर्ग के नेता बना दिए ना। कामराज नाडर इतना महान था, वो केवल एक वर्ग का नेता बना दिया गया। नरेंद्र Modi इतना विश्व में नाम कमाया, लेकिन आज भी हिंदुस्तान का एक वर्ग है जो उनको पिछड़े वर्ग का किसी वर्ग और किसी जाति से जोड़ के मान रहा है। तो ये दर्द उनको भी था, सबको, मुझे भी है,
हम्म।
मुझे भी दर्द है, हर को ये दर्द हुआ है हिंदुस्तान के अंदर जो भी पिछड़े और दलित और द्रौपदी मुर्मू है राष्ट्रपति बनी है, क्यों उनको लिखा जाता है कि आदिवासी के एक घर में गरीबी में जन्म लिया, ऐसे बढ़ते बढ़ते आए और उनको राष्ट्रपति बना करके, एक आदिवासी महिला को राष्ट्रपति बना करके बड़ा उनको सम्मानित किया गया। क्या प्रतिभा पाटिल के बारे में ऐसा लिखा गया? क्या वो शर्मा बनी थी किसी किसी राष्ट्रपति के बारे में लिखा गया? क्यों? क्या द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति बनाया गया है तो उस पर कोई बड़ी कृपा कर दी है बनाने वाले ने, अनुकंपा कर दी है? क्या उनको इस राष्ट्र में राष्ट्रपति बनने का अधिकार नहीं है?
वो अनुग्रह के पात्र क्यों बनाई जाती है?
हम्म।
पीड़ा यहाँ है, पीड़ा यहाँ है। किसी बड़े घर में जन्म ले, चाहे वो निकम्मा हो, नाकाबिल हो, मूर्ख हो, अनपढ़ हो, लेकिन तब भी एक वर्ग हिंदुस्तान का है जो उनकी पूजा करता है, उनको श्रेष्ठ बनाने के श्रेष्ठ बनाने की कोशिश करता है। और किसी निर्धन, निर्बल, पिछड़े, दलित, गरीब, आदिवासी के घर में कोई तेजस्वी और प्रतिभाशाली विद्वान और चरित्रवान और राष्ट्रभक्त भी पैदा ले तो उनको एक जाति विशेष के कटघरे में कैद कर दिया जाता है कि वो एक जाति का नेता है, वो एक जाति का नेता है।
हमेशा उंगली उठती रहती है काबिलियत पे।
Hukmdev Narayan Yadav
हम्म।
को अगर कोई सम्मान मिला तो हमने एक यादव यादव नेता को सम्मानित किया, यही सम्मान दूसरे को मिला तो क्यों नहीं कहे हमने एक राजपूत को सम्मानित किया, हमने एक ब्राह्मण को सम्मानित किया, हमने एक caste को सम्मानित किया, क्यों नहीं कह, कहते हो? क्यों?
लेकिन अगर ये चंद्रशेखर जी की अगर बात करें या उससे पहले हम चरण सिंह जी की बात करते हैं, जो जिस तरीके के उनके नीचे उनके लीडर्स जिसे उन्होंने बनाए, मुख्यमंत्री बने या और राज्यसभा में लोग भेजे गए, उस तरीके से क्या उनका किस तरीके का व्यवहार रहता था, कैसे लोगों को वो
वो ऐसे लोगों को जो मैं कह रहा हूँ चुनते थे।
हम्म हम्म।
राज्यसभा में अस्सी में चुनाव करना था, दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार जो हमारे पार्टी के अंदर बीजू पटनायक, मुदली मैं इत्यादि जो थे बड़े लोग, उन सब लोगों के उम्मीदवार थे बाबू श्यामनंदन मिश्र, जो बहुत ही बड़े विद्वान थे, बड़े नेता थे, जवाहरलाल जी के समय से ही केंद्र में मंत्री रहे और सचमुच में बड़े सज्जन और विद्वान थे।
हाँ। अच्छा। हम्म।
हाँ, विद्वान थे। वो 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 उनको सब चाहते थे। और karpoori thakur जी की कहीं ना कहीं मन में इच्छा थी मेरे लिए कि इनको बनाया जाए, लेकिन कर्पूरी जी ऐसे मामले में थोड़ा दब्बू हो जाते थे, दब्बू।
हम्म।
वो बचपन से वो था, लेकिन अपनी बात कहने में चुकते नहीं थे मजबूती से।
हम्म।
उन्होंने कहा, जब अंतिम फैसला हो रहा था तो बोर्ड का, तो लोगों ने तर्क दिया कि हम हमारी पार्टी की जब बैठक होती है उसमें अच्छे रिजोल्यूशन लिखना होता है हिंदी में, अंग्रेजी में, तो उसके लिए श्याम बाबू विद्वान हैं तो ये अच्छा ड्राफ्ट करेंगे, रिजोल्यूशन लिखेंगे, सब लिखेंगे। जब सब अपने अपने तर्क दे दिए तो चरण सिंह जी ने कहा कि देखो, आप लोगों को जब किसी अंग्रेजी का ड्राफ्ट लिखना हो तो मुझे बता देना, मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी से किसी अंग्रेजी के प्रोफेसर को बुला लूँगा और लिखवा दूँगा।
हाँ। हाँ।
हिंदी में लिखना हो तो बता देना, वहाँ से एक बुला लूँगा, लिखवा दूँगा। मुझे हिंदी अंग्रेजी में ड्राफ्ट लिखने वाला विद्वान नहीं चाहिए, मुझे ऐसा आदमी चाहिए जो गांव की गरीबों के बीच में चौपाल में बैठ करके मेरी अर्थनीति की व्याख्या करके उसको उसी के भाषा में समझा सके। और ये काम Hukmdev Narayan Yadav से अच्छा कोई नहीं कर सकता है।
हम्म।
इसलिए मेरी राय में Hukmdev Narayan Yadav को ही राज्यसभा में जाना चाहिए। और उन्होंने मुझे राज्यसभा में कर दिया। और फैसला होने से दो दिन पहले मुझे कहा था, तुम यहाँ क्या करते हो, तुम पटना जा। हम कहा अच्छा जाते हैं। तो देखो किसी को बोलना नहीं, तुम अपने कागज़ तैयार रखना, लेकिन किसी को अभी बताना नहीं, आप मुझसे पूछ लेना तब नॉमिनेशन करना।
हम्म। हाँ।
तो फाइनल कर दिए। कर्पूरी जी गए तो कहा आप नॉमिनेशन नहीं किए? हमने कहा नहीं। क्यों? हमने कहा चौधरी साहब ने कहा था कि नॉमिनेशन करने से पहले पूछ लेना, तो आप आ गए पूछ लीजिए। तो उन्होंने फ़ोन लगाया तो चौधरी साहब को मुझे उन्होंने दिया, कर्पूरी जी ने लगवा के। तो उन्होंने चौधरी साहब ने कहा तुम नॉमिनेशन किए नहीं? हमने कहा बाबू जी आपने कहा था ना कि नॉमिनेशन करने से पहले पूछ लेना, तो आप क, क, कहे नहीं तो मैं कैसे करता?
हम्म।
नहीं नहीं तुम नॉमिनेशन करो। तो फिर मैं नॉमिनेशन किया। यही दृष्टि चुनाव। अब Bharatiya Janata Party में चुनाव की दृष्टि, नरेंद्र Modi की दृष्टि में द्रौपदी मुर्मू भी राष्ट्रपति पद पर बैठने के लिए उपयुक्त व्यक्तित्व है, उपयुक्त अधिकारी है, कृपा पात्र नहीं।
हम्म।
नरेंद्र Modi के नज़र में द्रौपदी मुर्मू भी राष्ट्रपति पर पद पर बैठने के अधिकारी है।
तो ये जो सारे विश्लेषण किए जाते हैं कि ये सा, ये इस जाति को साधने के लिए बनाया है, इस जाति को साधने के लिए, इसी इस सरकार में भी, तो क्या ये विश्लेषण सारे जिस तरीके से आप जानते हैं Modi जी को, उस हिसाब से ये बिल्कुल गलत है?
हाँ, नहीं, फिर मैं आप वहीं आऊँगा।
हम्म।
आपने लोकतंत्र से शुरू किया था ना, लोक और तंत्र, ऐसा तंत्र जिसके बीच में लोक हो, तो भाई इसकी व्याख्या लोक का, लोक के द्वारा, लोक के लिए है ना।
हम्म। हम्म।
तो लोक के द्वारा जो चुन निर्वाचित पंचायत से लेकर के parliament तक सब लोक के द्वारा है ना, बाय वोट हो गया।
बिल्कुल।
लोक के लिए, ये जितने सिस्टम हैं सब लोक के लिए, लेकिन लोक का लोक का तब होगा जबकि द्वारा अकेले जो तंत्र है उसमें जब लोक का, लोक की हिस्सेदारी सहभागिता होगी तभी वह लोक का बनेगा।
साझेदारी होगी। हम्म।
अभी भारत का लोकतंत्र लोक के लिए लोक के द्वारा है, लेकिन भारत का लोकतंत्र लोक का नहीं है। इसलिए कि न्यायपालिका में लोक का प्रतिनिधित्व नहीं है, प्रशासनिक सेवा में लोक का प्रतिनिधित्व नहीं है, और ये प्रशासनिक सेवा में और न्यायपालिका में जब तक इस लोक का प्रतिनिधित्व, लोक लोक माने लोक माने कौन?
हम्म। हम।
संपूर्ण लोक माने कौन? भारत का सात लाख गांव, सात लाख गांव में बसने वाला कौन? किसान। किसान माने कौन? पशुपालक, हल चलाने वाला, कुदाल चलाने वाला, भैंस पालने वाला, बकरी पालने वाला, भेड़ पालने वाला, ऊंट पालने वाला, गधा पालने वाला, खच्चर पालने वाला, रंग बिरंग की खेती करने वाला, माटी में सोने वाला, अनेकों तरह के मोटे सोटे अनाज खाने वाला, जमीन पर सोने वाला, अपनी भाषा में, अपनी भाषा में, अपनी साज पर, अपने नृत्य में मस्त होकर गाने वाले, ये हैं लोग।
हम्म। हम्म। जब तक उनकी साझेदारी नहीं होगी तब तक वो लोग, हाँ, हिस्सेदारी।
हिस्सेदारी, साझेदारी नहीं, हिस्सेदारी। अच्छा ये बताइए, ये सिनेमा के लोग भी तो ये कलाकार ही है ना, तो इनको इतना पुरस्कार दिया जाता है।
हम्म।
और ये जंगल में, पहाड़ में आदिवासी हैं, जंगल में बसने वाले जो पिछड़े और दलित समाज के लोग हैं, वो भी अपने अनेकों प्रकार के उनके लोकगीत हैं, लोक संस्कृति है, लोक कला है, लोक नृत्य है।
अब तो अब तो पद्मश्री और ये सब मिलने लग गया उनको भी।
क्यों?
हाँ,
इस नरेंद्र Modi
ये बहुत बड़ा परिवर्तन है।
एक ही परिवार में परिवार के परिवार के लोगों को पद्म पुरस्कार मिला हुआ है सिनेमा में।
बिल्कुल।
क्यों उनको मिला? बड़ी अच्छी बात है, वो कलाकार हैं, कलाकार हैं, वो कला का व्यापार करते हैं।
हम्म।
मैं उनको मानता हूं, सिनेमा में जो लोग हैं कलाकार हैं, मैं उनके कला को सम्मान करता हूं, लेकिन वो कलाकार व्यापार करते हैं।
लेकिन जो कला को जीते हैं,
लेकिन जो कला जिनकी जी, कला जिनका जीवन है,
हम्म, उनको अभी सम्मान मिलना,
कला से जिनको जीवन में रस मिलता है, आज जो कला को रस देते हैं, लोक संस्कृति, लोक कला,
जो कोई देखे ना देखे कोई फर्क नहीं पड़ता।
कोई फर्क नहीं।
हाँ।
लोक नृत्य, लोकगीत,
जीवन का हिस्सा है।
लोकनाट्य जिसमें गांव के लोगों को रस मिलता है। औरत मर्द सभी उत्सव के समय में एक जगह बैठ जाते हैं जमीन पर, जमीन पर, न वहाँ टेबल है, न कुर्सी है, न हॉल है, न कुछ है। एक अपने मंच बना लिए, उस पर उन्हीं के उन्हीं के उन्हीं के बेटे बेटी सब मिलके आते हैं और सब मिलकर के जो मस्ती में नाचते हैं।
हम्म।
और वो जंगल में आदिवासी लड़कियां जब एक दूसरे के कंधे पर हाथ डाल के और झुंड में जब वो ऐसे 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 नाचती हैं और ऐसे ऐसे हिलती है तो लगता है सारा हिंदुस्तान का कन कन हिल रहा है, सारा हिंदुस्तान का कन कन आनंद विभोर होकर नाच रहा है।
हम्म।
क्यों? उसको क्या आप सम्मान दिए हैं? दादा फाल्के पुरस्कार है, दुनिया पुरस्कार है, क्या सम्मान दिए हैं? आपने घर भर में बाल बच्चा मिलकर के भारत रत्न बांट लिया है।
<laughs>
क्या karpoori thakur bharat ratna नहीं थे?
हाँ,
किसी के लिए हो या नहीं हो, लेकिन इस देश के करोड़ों गरीबों के लिए चौधरी चरण सिंह भारत रत्न है, karpoori thakur भारत रत्न है, कामराज नाडर भारत रत्न है।
बिल्कुल सही बात,
चूंकि वह हमारे हमारे माँ के कोख से जन्म लिया तो हीरा होकर के भी पत्थर है, अब तुम्हारे माँ के कोख से जन्म लिया तो पत्थर होकर के भी हीरा है।
बिल्कुल।
संघर्ष कहाँ है साहब? लोहिया का संघर्ष यहाँ है। योग्यता, क्षमता, प्रतिभा, विवेक।
Bihar की ही राजनीति पे अगर मैं वापस आऊं तो आपका वहाँ पे बहुत समय बीता और उसके बाद जब ये सारा संघर्ष हुआ सामाजिक स्तर पर, राजनीतिक स्तर पर, और आप चरण सिंह जी के साथ गए, उसके बाद Bihar में एक अलग ही दिशा में Bihar जाता है जहाँ पे लालू प्रसाद यादव वो मुख्यमंत्री बन जाते हैं और फिर एक और जो स्ट्रगल है पॉलिटिकल वो आपकी भी शुरू होती है, क्योंकि उस समय सिर्फ राजनीतिक लेवल पे नहीं, बहुत ही जिस तरीके का हिस, हिंसात्मक जो व्यवहार हुआ उस समय आपके साथ भी, वो उसके बारे में थोड़ा बताइए, क्योंकि उसको आज तक लोग उससे डर खाते हैं कि वो जंगल राज था, तो वो जंगल राज आपके आपने तो प्रत्यक्ष रूप से देखा है।
अच्छा चलिए देखिए, आज जो लोग भी उस जंगल राज की बात करते हैं तो जिसने उस जंगल राज को नहीं देखा उसको क्या पता।
आज जिसने देखा, भोगा, उसका तो जुग गया, अब उससे तो कुछ होने वाला नहीं है।
लेकिन जिन्होंने भोगा वो इतिहास बता सकते हैं ताकि वो दोबारा से रिपीट ना हो।
अब एक एक मिनट एक मिनट रुकिए ना, एक मिनट।
हाँ।
जो जो था जिस समय, तो जो आज इतिहास बताने वाले हैं वो भी तो उस समय उस रात से लड़ने वाले थे ना।
बिल्कुल।
तो दोनों देखिए, वो उस समय उस राज से लड़ने वाले थे, तो इनके भी निकम्मापन था ना कि क्यों नहीं उस राज को हटा पाए। इसलिए नहीं हटा पाए कि इनको लोक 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 लोकमत नहीं मिला, संख्या बल नहीं, संख्या बल इसलिए नहीं मिला कि जनमत इनके साथ नहीं आया, जनमत इनके साथ नहीं आया तो क्यों नहीं आया,
हम्म। हम्म।
कारण खोजिए ना। लालू का नाम जंगल राज था, निकम्मा था, अप, असभ्य का राज था, उदंडता थी, मैं सब मानूंगा, अनुशासनहीनता थी, मैं सब मानूंगा, मैं उसमें भोगा, मेरे पर पत्थर चले, ईंटा चले, ढेला चले, रोड़ा चले, अंडा फेंका, जूता फेंका, चप्पल फेंका, रास्ता रोका, मैं तो लड़ा, लेकिन मुझे कोई कोई उसका गम नहीं है, क्योंकि मैं लड़ा लड़ा।
हम्म। क्या आपको लगता है कि उस समय लड़ने वालों की आपके साथ कमी थी?
जो लालू के खिलाफ लड़ने वाले थे उनके उनके पास में जनमत नहीं था।
हम्म।
जनमत इसलिए नहीं था कि जो लड़ने लालू के खिलाफ करने वाले थे वो Bihar के जो निर्धन निर्बल पिछड़े दलित गरीब थे, उनका उन पर विश्वास नहीं था, वो उनको अपना नहीं समझते थे। लालू डाकू था, लेकिन वहां के गरीबों ने लालू पर विश्वास किया कि हमारा अपना है।
हम्म।
जो साधु थे उस पर उन्होंने विश्वास नहीं किया कि साधु नहीं है, साधु के रूप में डाकू है। तो क्यों था सो तो तुम जानो भाई, तुम साधु थे, तुमको लोगों ने डाकू समझा, तो सो तो लोग जाने कि तुम जानो, मैं कौन होता हूं बीच में।
हाँ।
मेरा तो लालू अपना था, मैं लड़ा। मैं परायो मैं पराये मैं परायों से जितना अपमानित नहीं हुआ उससे अधिक अपनों से अपमानित हुआ।
आप बता रहे थे कि रिश्तेदार।
लेकिन लेकिन मैं हटा नहीं, मैं निरंतर लड़ते लड़ते, समझाते समझाते, संघर्ष करते, उनके बीच जाते बैठते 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 आखिर उनको बदला। आज जिस मधुबनी को Bharatiya Janata Party सबसे नेग्लेक्टेड सीट मानते थे कि वहां से भाजपा कभी जीत ही नहीं सकती है,
हम्म।
और वहां से लड़ते लड़ते 2019 में नरेंद्र Modi के नाम और हम लोग अपने पुरुषार्थ से, दोनों का संबंध है, नरेंद्र Modi का नाम और हमारा पुरुषार्थ का ऐसा आया कि मधुबनी Bihar के एक नंबर सीट पर जाके चार लाख अंठावन हजार से विजयी होकर के Bihar का प्रथम स्थान प्राप्त करके झंडा गाड़ के Hukmdev नारायण चलाया।
Bihar के नेताओं का इस आधार पर न मूल्यांकन होना चाहिए कि किस आधार पर मूल्यांकन? ये कौन में ही में ही बात बोलता है, कौन लंबी लंबी बात बोलता है, पटना में बैठे हैं, पटने में रहना, पटने में खाना, पटने में सोना, पटने में अखबार वाले से रोज सवेरे शाम बक बक करना, लालू के खिलाफ बोलना, लालू को गाली देना, क्या मिलेगा?
हम्म। अब ये बात भी बिल्कुल जायज़ है कि उनको जाए हुए इतने साल हो गए, कम से कम सत्रह अठारह साल तो नीतीश कुमार हैं चीफ मिनिस्टर। लेकिन आपको क्या लगता है कि जितना परिवर्तन आना चाहिए था Bihar में उतना आ पाया?
नहीं, नहीं। हाँ, कुछ दिन दिखाई पड़ा प्रारंभिक में,
हम्म।
प्रारंभ में पाँच सात साल तक दिखाई पड़ा, फिर फिर बैताल डाल पर, फिर वही, फिर वही कि सब कुछ है। लेकिन डॉक्टर लोहिया कहते थे राजनीतिक पार्टी सर्कस है, सर्कस।
हम्म।
उदाहरण देते, सर्कस में बाघ भी है, शेर भी है, बकरी भी है, हाथी भी है, ऊंट भी है, गधा भी है,
हम्म।
झूला झूलने वाली सुंदर सुंदर लड़कियां भी हैं, और एक इतना बड़ा बौना सब भी है, वो भी बीच में आकर के लोगों को हंसा के चला जाता है।
हम्म।
तो सर्कस में अनेकों तरह के खेल हैं, तो उसमें लोगों को आनंद आता है। उसी तरह राजनीतिक पार्टी को हम लोग कहते थे कि तुम राजनीतिक पार्टी को सर्कस के जैसे देखो, अर्थात इसमें समाज का संपूर्ण स्वरूप दिखाई पड़े। जाति है, कोई जितने भी parliament में लंबी लंबी बहस कर दें, और parliament में लच्छेदार भाषण कर दे, और चले Bihar के किसी गांव में जाकर कोई भाषण करने लगे, मैं कहता हूं कि उनके मीटिंग में सौ आदमी से बेसी अगर रुका रह जाए तो मैं चैलेंज को स्वीकार कर लूंगा। सौ आदमी नहीं गांव का बैठेगा। लेकिन parliament में बड़ी विद्वतापूर्ण भाषण करते हैं, इसलिए उनको योग्य माना जाता है, योग्य माना जाता है। तो योग्यता का मापदंड, परिभाषा, मान्यता अपनी अपनी है।
और ये जो Bihar के बारे में आज जो बात होती है कि Bihar में जो जाति है, जातिवाद है, वो बहुत ज़्यादा समस्या का की जड़ है। लेकिन आप जैसे लिखते रहे हैं अपने लेखकों लेखों में कि जितने Bihar ने अलग अलग जातियों के मुख्यमंत्री बनाए वो किसी <laughs> दूसरे प्रदेश ने नहीं बनाए।
और दूसरा, Bihar के बाहर से जितने लोगों को हमने लोकसभा में जिताया उतना किसी ने नहीं जिताया।
हम्म।
और कौन प्रदेश है जहां जात नहीं है?
हम्म। तो ये समस्या नहीं मानते आप?
हम केवल Bihar का नहीं मानते, ये संपूर्ण भारत में है।
हम्म। हम्म।
जाति है, ये सत्य है, एब्सोल्यूट ट्रूथ है।
जातिवाद भी है।
तो अब अब समझो, जाति है तो जातीयता है, जातीयता है तो जातिवाद है, जातिवाद है तो परिवारवाद है, परिवारवाद है तो वंशवाद है, वंशवाद है तो उससे जितने तरह के दुर्गुण हैं सब हैं, सब सब तरह के दुर्गुण हैं। हाँ, तो आज कुछ लोग हिंदुस्तान में ऐसे विद्वान पैदा लिए हैं, सभी पार्टी में महाविद्वान लोग, जो खूब भरपेट भर दिन, खूब भर भर दिन भरपेट मिठाई खाना चाहते हैं और डायबिटीज से बचना चाहते हैं। ये कभी संभव नहीं है। ये दूसरी बात, दूसरी बात कि भालू से भालू फंसता है, बकरी से बकरी, भेड़ से भेड़, गधा से गधा, जो जिस जमात से है तो लोकतंत्र है, इक्यावन का राज है, तो इक्यावन का राज है तो तुमको भी भेड़ में से, बकरी में से, चूहा में से, छुछुंदर में से, बिल्ली में से, सांप में से, कीड़ा में से, सब है वोट, लोकतंत्र का वोटर लोक है, तो उस सब में से तुमको नेता निकालना पड़ेगा
हम्म। हम्म।
और वो वही अपने अपने जात में जाके उसको समझाएगा, उसको संस्कारित करेगा, शिक्षित करेगा, उसको उठाएगा, संभालेगा, बनाएगा और उसको रिझाएगा, रिझाएगा। अब बकरी के सभा में जाके शेर से भाषण कराते हो कि आदर्शवाद का,
तो ये आपकी जो भाजपा के लिए जो एक बड़े मार्गदर्शक के रूप में आपकी क्या सलाह रहेगी कि अभी तेजस्वी हैं उधर, इधर, उधर नीतीश कुमार तो चलिए ठीक है, लेकिन आने वाली पीढ़ी वहाँ पे यंग है और यहाँ पे आप देखिए सुशील Modi हैं, वो युवा नहीं हैं।
ये कह चुका हूं मैं बहुत बार, तेजस्वी कुछ भी हो लेकिन युवा है, तीस बरस के युवा वर्ग का है, वो, वो उसकी लड़ाई तीस बरस तक है।
और हाँ जी, हाँ। हम्म हम्म
तो हर पार्टी को अपने अंदर ऐसा नेतृत्व लाना चाहिए जो तीस बरस तक लड़े,
हम्म
तीस बरस तक। अब लालू से लड़ने वाले तेजस्वी से क्या लड़ेंगे?
हम्म
अरे लालू तो मरण से पर है ना, तो मुर्दा से लड़ने वाला जिंदा कौम क्या बनेगा?
मैं सबके लिए कहता हूं, देश भर के लिए। दूसरा दूसरा, अगर इस राष्ट्र को सक्षम, सबल, पुरुषार्थी और विश्व विजयी बनाना है, विश्व विजयी बनाना है, तभी जितने जितने लोग हैं भारतवर्ष में राह बताने वाले, उसमें नरेंद्र Modi की दिशा, दृष्टि और दिशा संकल्प मेरी नज़र में और लोगों के बनिस्बत सही है।
सभी के लिए। हम्म।
वो संपूर्ण राष्ट्र को, संपूर्ण राष्ट्र के जन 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 में और कण कण में चेतना पैदा करके उसमें क्या कहते हैं, एक रस पैदा करना चाहते हैं, एक रस जन जन में और कण कण में।
हम्म। ये <clears throat> आपने Modi जी के साथ भी आपका इतना आत्मीयता है और जो भाजपा के पूर्व प्रधानमंत्री भी रहे भाजपा की तरफ से, अटल जी के प्रति भी, दो भाजपा एक तरीके से लोग कहते हैं कि पहले जो अटल जी के नीचे जो भाजपा थी और जो Modi जी के,
छोड़ दीजिए। कब <coughs> देखिए, मेरे मेरे गुरु ने मना कर दिया, डॉक्टर लोहिया ने, कि कभी दो व्यक्तियों की, कभी दो महापुरुषों की तुलना मत करो।
वैसे उन दोनों की बात, पार्टी की बात ना करें, हम्म। हम्म।
सब अपने अपने, अटल जी आए थे, वो अटल जी का समय अलग था, नरेंद्र Modi का समय अलग है, गांधी का समय अलग था, राम आए थे त्रेता में, कृष्ण आए द्वापर में, गांधी आए कलयुग में।
समय अलग था, हाँ। लेकिन मेरा ये तुलना करने का सवाल नहीं था, मेरा सवाल ये था कि क्या उनमें आपको सबसे अच्छी बात लगती थी और क्या Modi जी में सबसे?
बस उनमें उनके साथ काम किए तब भी अच्छा लगा उस समय, इस समय नरेंद्र Modi के साथ काम में उतना ही आनंद आ रहा है। उस समय अटल जी के साथ काम करने में उतना ही आनंद आया, क्योंकि उस समय उस समय की आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, भौगोलिक और राजनीतिक परिस्थिति में अटल जी जो किए वही करना चाहिए था, और आज की परिस्थिति में नरेंद्र Modi जो कर रहे हैं सो वही करना श्रेष्ठ है।
हम्म। Hukmdev Ji, इतना आपने समय दिया और इतनी विस्तार से चर्चा हुई, तो मैं आपको कुछ क्या कहूँ, मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि बहुत बहुत धन्यवाद जो आपके सानिध्य में बैठ के और ये इतना कुछ सीखने का अवसर दिया आपने, बहुत बहुत धन्यवाद।
बस मैं अंत में यही कहूँगा, आपको भी धन्यवाद, इतना समय आपने लिया, कोई हर्जा नहीं। लेकिन मैं युवा पीढ़ी के लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर भारतवर्ष की अर्थनीति, समाजनीति, राजनीति और जितनी है समझना है समग्रता में, विश्व के साथ साम्यवाद, पूंजीवाद, मिश्रित अर्थवाद और अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्थिति, भारत, चीन, सीमा विवाद इत्यादि जितने हैं, इन सभी के बारे में अगर विस्तृत जानकारी लेना हो निष्पक्षतापूर्वक तो वो डॉक्टर लोहिया के पूर्ण संपूर्ण साहित्य को एक बार जरूर पढ़े।
जी।
हर विश्वविद्यालयों में इसकी पढ़ाई की जाए, हर विश्वविद्यालय में इस पर शोध किया जाए, और न भी हो तो युवा वर्ग को चाहिए कि यह साहित्य ऑनलाइन भी उपलब्ध है, मंगा करके इतना पढ़ते हैं, लेकिन एक बार वो गंभीरतापूर्वक इसका अध्ययन करे। जहाँ पढ़ने पर उनको राष्ट्रीयता के साथ साथ राष्ट्रीयता के साथ साथ संस्कृति, अध्यात्म सब मिलेगा। अर्थात भारत की जो पुरानी हमारी अवधारणा है, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, डॉक्टर लोहिया ने अपनी अर्थनीति को, अपनी राजनीति को इस चार खूंटा पर खड़ा करने की कोशिश किया था कि हमको भारत, संपूर्ण भारतवर्ष के जन जन और कण कण को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष ये चारों प्राप्त करा, कैसे प्राप्त होगा और विश्व में हम कैसे सर्वशक्ति संपन्न राष्ट्र सर्वश्रेष्ठता प्राप्त कर सकेंगे।
हम्म।
लोहिया ने अपनी दृष्टि से जीवन भर संघर्ष किया। नई पीढ़ी के लोग अगर उनके साहित्य को पढ़ेंगे और न कोई करे तो उनके ही समाज के लोग जो कोई भी हों, पैसे वाले हों या समाज के और लोग हों, तो उनके नाम पर इस दिल्ली में कोई लोहिया शोध विचार शोध संस्थान एक बना दे, जहाँ पर पूर्ण रूपेण से उस उनके विचारों पर शोध किया जाए, तो ये ये उस महापुरुष के लिए बहुत बड़ी बात होगी। मुझ में इतनी क्षमता नहीं है, क्षमता है लेकिन साधन नहीं है, नहीं तो मैं अपने तरफ अपने तरफ से जरूर बना देता। मैंने सबको पत्र लिखा, सबको लिखा, नीतीश को लिखा, लालू को लिखा, मुलायम को लिखा, अखिलेश को लिखा, सबको लिखा।
हम्म।
दो लोहिया के चार लेख, चार लेख स्वतंत्रता के उन्नीस उन्नीस साल बाद स्वतंत्रता और स्वतंत्रता परिरक्षक एक समाकलन, ऐसे तीन तीन चार लेख हैं जिसकी फोटो कॉपी करा करके मैंने सब बहुतों मुख्यमंत्री को भेजा, सबको भेजा कि भाई आप लोगों से भी कहूँगा कि आप उसको पढ़िए। जो उसमें जो लोहिया ने जो चित्रण किया था, कहा था, मैं कहता हूँ कि लोहिया ने जितनी बातें राष्ट्रीयता के लिए, राष्ट्रीय एकता अखंडता के लिए, राष्ट्रीय संस्कृति के लिए कहा है समाजवादी होके, और जितनी दृढ़ता से कहा है और जितनी ऊंचाई तक निष्पक्षता से कहा है, मैं समझता हूँ कि कई मामलों में संघ परिवार के लोग भी ये कहने में हिचक जाएंगे जो लोहिया ने कहा है, जो लोहिया ने कहा है।
हम्म। हम्म।
बस
हाँ, आशा करते हैं कि कोई इसको देख रहा होगा और वो ऐसा प्रयास करे तो जी।
करेंगे तो वो मुझसे जो भी सहयोग चाहेंगे, जितन जो भी मेरे पास में जो भी है, तन मन धन, मेरे पास में धन कम है, लेकिन फिर भी फिर भी फिर भी जे जो मुझे पेंशन मिलता है उसमें से जो चाह चाहेंगे मैं उनको उस मामले में भी अपनी तौर पर से थोड़ी बहुत कुछ मदद करूँगा।
जी। <laughs> हाँ।
इस तरह का कोई संस्थान बने जिसमें इस पर समग्रता में अध्ययन हो और उस महापुरुष का भी एक नाम हो।
जी।
आलोक याद करे कि एक कमज़ोर आदमी भी, फक्कर आदमी भी, जिसका न परिवार था, न घर, न मकान, न दुकान, न व्यापार, जो जीवन भर भटकता रहा फक्कर के जैसे, एक राह का राही रहा, दीनदयाल उपाध्याय, लोहिया, गांधी, ये सब एक राह के राही थे, जो सौ, दो सौ साल, हज़ार पाँच सौ साल में आते हैं मिट्टी पर, वैसे नहीं आते हैं।
हम्म।
वो आए थे, बस मैं मैं उनके गीत गा, गाते रहा हूँ, आज भी गा रहा हूँ, गाते रहूँगा। और चूँकि इसलिए मैं Bharatiya Janata Party में रम गया कि भाजपा वाले मेरी लोहिया वाली गीत को भी बड़े आनंद से सुनते रहे और मैं उनको सुनाते रहा, वो हम मुस्कुराते रहे और सुनते रहे, इसीलिए मैं भाजपा में रम गया।
हाँ। हाँ। टिक गए आप यहाँ।
टिक गए, टिक गए। भाजपा वाले ने कभी मुझको गैर नहीं समझा कि ये समाजवादी हैं और हमारी धारा से अलग है।
हम्म।
उन्होंने भी अपने ही अपने ही कोख के बच्चे के जैसे मुझे प्यार दिया, स्नेह और सम्मान दिया। हाँ, ये ये बहुत बड़ी बात है। मैं इसके लिए इसके लिए संगठन का ऋणी रहूँगा।
और आशा करते हैं कि ये जो आपका विचार है इस पर ज़रूर कोई काम करे। बहुत बहुत धन्यवाद जी।
धन्यवाद, धन्यवाद।